तो सर पहले तो ये बताइए कि Residential Status हमें निकालना क्यों ज़रूरी है, हम ये टॉपिक ही क्यों पढ़ रहे हैं। तो बच्चे सेक्शन 6 में, Income Tax एक्ट के सेक्शन 6 में Residential Status डिफाइन है। सर किन लोगों का? सभी पर्सन्स का। सर पर्सन वही क्लॉज 2, सेक्शन 2 क्लॉज 31 वाले, जी हाँ, 7 तरह के पर्सन, दैट मीन 7 तरह के Residential Status हमें पढ़ने पड़ेंगे। सर लेकिन ये बताइए कि हमने Residential Status पढ़ना ही क्यों है? किसी भी पर्सन का बच्चे अगर मुझे टोटल इनकम निकालना है, बड़े ध्यान से सुनना शब्द क्या है, किसी भी पर्सन का अगर मुझे टोटल इनकम निकालना है तो वो बिना Residential Status की हेल्प से नहीं निकल सकता। जैसा कि आप जानते हैं, अगर मैं एक इंडिविजुअल का Residential Status निकालना चाहूँ तो तीन तरह के मेरे पास स्टेटस आते हैं। सर वो कौन-कौन से हैं? एक होता है बच्चे residential, resident and ordinary resident, एक होता है बच्चे resident and not an ordinary resident, एक होता है बच्चे नॉन रेजिडेंट। हालाँकि आप मुझे लगता है कि आपको पता होगा कि ये स्टेटस कब मिलता है, दोनों में से, मतलब दोनों में से कोई भी एक स्टेटस कब मिलता है, जब इंडिविजुअल क्या बन जाता है बच्चे, रेजिडेंट। मेन चीज एक छोटी सी समझेगा, यहाँ पर हमने पढ़ना क्या है। अगर कोई भी बच्चे रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरी रेजिडेंट बनता है ना, तो उन असेसीज का ग्लोबल इनकम पर टैक्स लगता है। मान लीजिए यानी कि उस असेसी ने कोई भी इनकम कमाया है, कहीं भी कमाया हो, इंडिया में, आउटसाइड इंडिया, सभी इनकम पर टैक्स लगता है। और अगर कोई शख्स बच्चे नॉन रेजिडेंट है, उसकी बहुत ही कम इनकम पर टैक्स लगता है। बेसिकली जो उसकी इंडिया से आई हुई इनकम होती है, मतलब इंडिया वाली इनकम होती है, मतलब कनेक्टेड टू इंडिया अगर इनकम होती है तो सिर्फ उसी इनकम पर टैक्स लगता है। लेकिन ये जो असेसेस होते हैं ना बच्चे, मतलब इनके जो स्टेटस, जिन असेसेस के पास ये स्टेटस होता है resident and not an ordinary resident, इनकी मीडियोकर इनकम पर टैक्स लगता है। हालाँकि वो हम आगे जाके सीखेंगे कि सर ये आप कैसे निकाल रहे हैं। मेन चीज़ अब ये सीखनी है कि सरकार का हमेशा मकसद क्या रहेगा, ये बनाना आप लोगों को, ठीक है ना, ऑर्डिनरी रेजिडेंट बनाना। आपका हमेशा क्या मकसद होना चाहिए सर, नॉन रेजिडेंट बनना, क्योंकि आपको कम इनकम पर टैक्स पे करना रहता है, ठीक है ना। लेकिन सरकार आपको क्या बनाना चाहेगी, ये इस साल एक अमेंडमेंट आया है जहाँ पर पता है क्या बताया गया है, हालाँकि वो हम आगे जाके सीखेंगे, लेकिन सुन लो थोड़ा सा। सरकार पता है क्या कर रही है, कुछ नॉन रेजिडेंट, जो लोग आगे नॉन रेजिडेंट हुआ करते थे, उन लोगों को पकड़ के ये बना रही है, ठीक है ना। हालाँकि डीम्ड रेजिडेंट कर रही है, ठीक है ना, मतलब मनवा रही है कि आप रेजिडेंट है। ये इस साल का अमेंडमेंट है, मुझे समझाना है सारा किस्सा, लेकिन उससे पहले हम क्लास आज बच्चे स्टार्ट करते हैं। ये Residential Status सेक्शन 6। तो बच्चे Residential Status क्यों ज़रूरी है, क्योंकि बच्चे इसके बिना आप किसी भी असेसी का टोटल इनकम नहीं निकाल सकते, ठीक है ना। और इसके अलावा सर सेक्शन 6 क्या सभी टैक्स के पेयर्स के ऊपर लागू होते हैं? जी हाँ, आपने जो स्टेटस निकालना है वो सभी असेसेस का स्टेटस निकलता है, यानी कि इंडिविजुअल का भी, एचयूएफ का भी, आपका AOP BOI, company, local authority, partnership firm, ठीक है ना, एजेपी, हर असेसी का निकलेगा, हर, हर पर्सन का निकलेगा।
इसके अलावा एक और चीज़, सिटीजनशिप और रेजिडेंशियल Residential Status को मिक्स नहीं करना। ऐसा हो सकता है कि अगर किसी के पास भारत की सिटीजनशिप है तो वो रेजिडेंट यूएसए का हो। ये ऐसा भी हो सकता है बच्चे, अगर कोई अफ्रीका का सिटीजन है वो इंडिया का रेजिडेंट बन सकता है, ठीक है ना। तो ये दोनों अलग अलग कंसेप्ट है, इनको आप बीच में नहीं लेके आएंगे। इसके अलावा एक पर्सन के पास एक से ज़्यादा Residential Status एक से ज़्यादा कंट्री में हो सकता है। मतलब जैसे मान लीजिए <clears throat> एक से ज़्यादा Residential Status नहीं, सेम Residential Status, ऐसा ऐसा हो सकता है कि अगर कोई शख्स इंडिया में रेजिडेंट है तो वही सेम शख्स यूएसए में भी रेजिडेंट हो सकता है, ये पॉसिबल है, ठीक है ना। तो इन गलत धारणाओं को अपने मन से बाहर निकालना है सबसे पहली चीज़। इसके अलावा सर कितने तरह के Residential Status होते हैं वो ध्यान से सुनिएगा। इंडिविजुअल, एचयूएफ और ये कौन है बच्चे, बाकी अदर पर्सन। फॉर एग्जांपल, मतलब फॉर एग्जांपल क्या, बाकी अदर पर्सन कौन है, फर्म, एलएलपी, ओपीबीआई और कंपनी, ठीक है ना। सारे सारे पर्सन यहाँ पर है बच्चे। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ रखे हैं यूजीसी के एग्जाम में कि भाई जैसे मान लो फर्म, फर्म क्या रेजिडेंट हो सकती है? जी हाँ। फर्म क्या नॉन रेजिडेंट हो सकती है? जी हाँ। लेकिन फर्म क्या बच्चे आगे फर्दर डिवीजन होती है, जैसे रेजिडेंट की ऑर्डिनरी या नॉट एन ऑर्डिनरी रेजिडेंट हो सकते? नहीं, ये नहीं हो सकते, ठीक है ना। तो इनके आगे फर्दर डिवीजन नहीं होती है। लेकिन क्या एचयूएफ के आगे फर्दर डिवीजन होती है? जी हाँ। अगर एचयूएफ रेजिडेंट हो जाता है तो आगे एचयूएफ आरओआर भी हो सकती है और आर एन ओ आर भी हो सकती है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। ये जैसे एचयूएफ का केस है ना, पिछले साल तक बेसिकली आपके फाइनेंस एक्ट 2020 से पहले इंडिविजुअल का भी सेम स्टेटस हुआ करता था, लेकिन इंडिविजुअल के बारे में अब नई अमेंडमेंट आ गई, वो ध्यान से सुनिएगा। इंडिविजुअल बच्चे रेजिडेंट भी हो सकता है, नॉन रेजिडेंट भी हो सकता है, और अगर रेजिडेंट है तो वो आर ओ आर और आर एन ओ आर भी हो सकते हैं। एक नई जो अमेंडमेंट आई है वो क्या है बच्चे, एक नया इंडिविजुअल का स्टेटस निकाल दिया है डीम्ड रेजिडेंट। हालांकि ये बात अलग है, कोई भी शख्स अगर कोई भी कोई भी इंडिविजुअल अगर डीम्ड रेजिडेंट बनता है तो उसे कौन सा स्टेटस दिया जाएगा, उसे आर एन ओ आर ही दिया जाएगा, ठीक है ना। ध्यान रखना बस छोटी सी चीज़, अगर कोई भी इंडिविजुअल को <laughs> सरकार मनवा रही है कि तुम रेजिडेंट हो, कि तुम हालांकि वो रेजिडेंट नहीं था वो असेसी, कोई इंडिविजुअल सोच के देखना, कोई इंडिविजुअल नॉन रेजिडेंट है, सरकार कहती ना ना तुम तो क्या हो डीम्ड रेजिडेंट, और अगर डीम्ड रेजिडेंट हो तुम क्या बन जाओगे ऑटोमेटिकली आर एन ओ आर, ठीक है ना। ये सब कैसे हो रहा है ये हम आगे समझते हैं, बड़े ध्यान से देखिएगा। तो सर हमें ये बताइए कि इंडिया में अगर मुझे रेजिडेंट होना है तो मुझे कौन सी कंडीशन पूरी करनी पड़ेगी? बच्चे दोनों में से कोई भी एक कंडीशन पूरी कर लेना, अगर दोनों में से कोई भी एक कंडीशन पूरी कर लेंगे आप इंडिया में रेजिडेंट हो जाएंगे। सर वो कौन सी कंडीशन है? पहली कंडीशन है आपको प्रीवियस ईयर में ना, प्रीवियस ईयर जिस साल आपने एक्चुअली पैसा कमाया है, इनकम अर्न जिस साल की है, उस प्रीवियस ईयर में अगर आप एक सौ बयासी दिन 182 डेज एटलीस्ट 182 डेज और मोर रह जाते हो तो मुबारक हो, आप इंडिया के रेजिडेंट बन जाएंगे। लेकिन सर सर मैं तो 181 डेज रहा हूँ, क्या मैं रेजिडेंट नहीं बन सकता? सरकार ने एक और मौका दिया आपको। तो अगर तो आप 182 डेज या उससे ज़्यादा रहते हो तो आप इंडिया में रेजिडेंट। सरकार कहती है अच्छा सुनो, एक और चांस दे रहा हूँ मैं रेजिडेंट बनने का। मैंने कहा क्या? सरकार कहती है अगर आप एक प्रीवियस ईयर के अंदर, ध्यान से सुनना, अगर प्रीवियस ईयर के अंदर आप 60 डेज और मोर रहते हो और साथ ही साथ, बड़े ध्यान से सुनना, और साथ ही साथ एंड पिछले चार प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर्स के बीच में तीन सौ पैंसठ दिन या उससे ज्यादा रहते हो तब भी आप रेजिडेंट बन सकते हैं। सर क्या मतलब? आइए मैं आपको जरा दिखाता हूँ, बड़े ध्यान से ऑब्जर्व करना। तो बच्चे इंडिविजुअल का जो रेजिडेंशियलशिप स्टेटस है ना वो किस पर डिफाइन किया जाता है? पीरियड ऑफ स्टे पर, कि आप रुके कितने दिन हो इंडिया में। तो आपको दो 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 बातें माननी है, दोनों में से कोई भी एक बात माननी है, ठीक है ना। पहली शर्त क्या है? अगर आप इंडिया में एक सौ बयासी दिन या उससे ज्यादा रह जाते हो तो मुबारक हो, आप रेजिडेंट हैं। अगर ये नहीं, अगर एक सौ बयासी से कम है तो सरकार कहती है अच्छा कोई दिक्कत नहीं है। फिर आपको क्या बोला जाता है कि भाई रिलेवेंट प्रीवियस ईयर के अंदर क्या आप सिक्सटी डेज या उससे ज्यादा रहे हो? आपने कहा हाँ। अच्छा, सरकार कहती है साथ ही साथ साइमल्टेनियसली एक और भी चेक करो, पिछले चार प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में क्या आप तीन सौ पैंसठ दिन से ज्यादा रहे हो? आपने कहा हाँ, ये भी क्लियर है, ये भी क्लियर है। सरकार कहती है मुबारक हो, आप फिर भी रेजिडेंट हो, ठीक है ना। तो अगर ये वाली कंडीशन नहीं सेट आ रही बच्चे रेजिडेंट बनने के लिए, अगर ये वाली कंडीशन बच्चे, एक सेकंड, चलो, अगर ये वाली कंडीशन नहीं सेट आ रही तो आप इस कंडीशन से भी रेजिडेंट बन सकते हैं, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट चीजें ध्यान रखिएगा। मैं इसे फॉर द टाइमिंग रब कर रब कर देता हूँ। आइए अब मेन चीज हमने क्या समझनी है वो ध्यान से सुनना। तो सर अभी तक हमने ये सीखा, अगर मैं इस असेसमेंट ईयर में हूँ, फॉर एग्जांपल असेसमेंट ईयर इक्कीस बाईस में, इस असेसमेंट ईयर में मैं देखना चाहता हूँ कि भाई ये जो रेलेवेंट प्रीवियस ईयर बीस इक्कीस है, मैं इस बीस इक्कीस रेलेवेंट प्रीवियस ईयर बीस इक्कीस में मैं रेजिडेंट होके नहीं, तो मुझे क्या देखना पड़ेगा? दो कंडीशन है, दोनों में से कोई भी एक माननी है, ठीक है ना। और का मतलब होता है या तो ये वाली कंडीशन मान लो, नहीं तो ये वाली कंडीशन मान लो। पहली कंडीशन क्या है? एक सौ बयासी दिन या उससे ज्यादा, ठीक है सर। अगर ये नहीं पूरी हो रही, सरकार ने एक और मौका दिया, रेलेवेंट प्रीवियस ईयर में सिक्सटी, एटलीस्ट सिक्सटी डेज, मतलब सिक्सटी डेज और मोर, और साथ ही साथ, और साथ ही साथ पिछले चार preceding previous year. Sir preceding previous year कौन से होते हैं? रेलेवेंट प्रीवियस ईयर जो आपका होता है ना वो कौन सा होता है? जिस साल का, जिस प्रीवियस ईयर में आपने एक्चुअली पैसा कमाया, उससे पिछले जितने भी साल होते हैं वो प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर्स होते हैं। सरकार ने कहा पिछले चार प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में बेसिकली इस साल, इस साल, इस साल, इस साल टोटल क्या आप तीन सौ पैंसठ दिन या उससे ज्यादा रहे हो? मैंने कहा तो 60 डेज और more in relevant previous year and 365 days in four preceding previous year, अगर दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो मुबारक हो, तब भी आप रेजिडेंट हो। तो मैंने तीन अलग अलग तरीकों से आपको समझाने का प्रयास किया है। पहला स्टेटमेंट वाइज, जैसे कानून लिखा जाता है, दूसरा चार्ट वाइज, और तीसरा आपको कंसेप्चुअली भी बताने का प्रयास किया है। आई होप आपको बात समझ आया होगा। तो सर एक बात बताइए सर, अगर हमारी दोनों में से कोई भी एक कंडीशन पूरी ना हो, सर अगर मेरी ये भी कंडीशन पूरी नहीं हो रही सर मैं रहा ही कितने दिन हूँ, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मैं प्रीवियस ईयर के अंदर मैं रहा ही पचास दिन हूँ, तो इसका मतलब भाई आपकी ये वाली कंडीशन भी ऑल इन ऑल पूरी नहीं हुई, ठीक है ना, क्योंकि दोनों आपने मिलके पूरी करनी थी, सिक्सटी डेज और मोर और पिछले चार परसेंट प्रीवियस में तीन सौ पैंसठ दिन से ज्यादा। अगर आप भाई साठ से ही कम हो ना किसी साल में, सोच के देखो, अगर आप किसी भी प्रीवियस ईयर में सिक्सटी डेज से भी कम इंडिया में रहे हो ना, तो भाई आपका कुछ नहीं हो सकता, आप इंडिया में रेजिडेंट नहीं बन सकते हैं, ठीक है ना, इतनी सी बात है। चलिए, तो यहाँ पर मेन चीज क्या है, आप नॉन रेजिडेंट कब बन जाएंगे, अगर आप ये सेक्शन सिक्स वन है बच्चे, ये सेक्शन कौन सा है, सेक्शन सिक्स वन, अगर आप सेक्शन सिक्स वन में दी गई किसी भी कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर पाए, किसी भी कंडीशन, दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर पाए, तो आप इंडिया में क्या बन जाएंगे बच्चे, इंडिया में आप नॉन रेजिडेंट बन जाएंगे, ठीक है ना, सीधी सी बात है। I hope आपको बात समझ आया होगा। इन दोनों कंडीशन को हम कहते हैं बच्चा बेसिक कंडीशंस, बेसिक कंडीशंस, ठीक है ना। तो ये वाली भी, ये मेरी क्या है बच्चे, बेसिक कंडीशन, ये भी क्या है सर मेरी बेसिक कंडीशन, ठीक है ना। ये दोनों मेरी क्या कहलाती हैं, बेसिक कंडीशन। तो दोनों में से कोई भी एक पूरी हो जाए तो आप क्या बन जाते हैं, रेजिडेंट बन जाते हैं। चलिए आगे चलते हैं, इतनी सी बात को और अच्छे से समझते हैं, बड़े ध्यान से देखना बच्चे। सैम है एक असेसी इंडिविजुअल है, ठीक है सर, इंडिया आया है फर्स्ट टाइम, पहली बार ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर बीस इक्कीस, यानी कि जो रेलेवेंट प्रीवियस ईयर आपका चल रहा है बीस इक्कीस, उसी साल इंडिया आया है पहली बार। सर वो कितने कितने साल रुका है, तीन केसेस हैं, पचास दिन, एक सौ तिरासी, वन फिफ्टी थ्री डेज। आपको ये बताना है कि क्या वो रेजिडेंशियल, क्या वो इंडिया में रेजिडेंट था कि नहीं था। तो सर सीधी सी बात है, बड़े ध्यान से देखो, पहला केस क्या है, पचास दिन रहा है। यार ये तो सोचना ही नहीं है, ठीक है ना, अगर साठ दिन से कम रहा है ना कोई भी असेसी, तो वो भाई क्या रहने वाला है, वो तो हमेशा ही क्या रहेगा, नॉन रेजिडेंट ही रहेगा। हालांकि दो कंडीशन है, आइए बड़े ध्यान से देखो, कितने दिन रहा है बच्चे, सर वो पचास दिन रहा है, ठीक है ना, तो ये वो पचास दिन वाली कंडीशन यहाँ भी पूरी नहीं हो रही, वो यहाँ भी पूरी नहीं हो रही, ठीक है ना। तो ये तो हमने इकट्ठा देखना होता है, हालांकि यही पूरा नहीं हुआ तो वो असेसी कौन हो जाएगा बच्चे, नॉन रेजिडेंट, तो ये तो हमने कर लिया। सेकंड केस है बच्चे वन एटी थ्री डेज रहा है, तो ध्यान से देखो, अगर वो असेसी वन एटी थ्री डेज रहा है तो क्या कोई कंडीशन पूरी हो रही है, यस सर, वन एटी टू डेज से ज़्यादा है, तो यही कंडीशन पूरी होगी, ये चेक करने का ज़रूरत ही नहीं है। सेकंड बेसिक कंडीशन चेक करने का जरूरत ही नहीं, क्योंकि आपको एक ही चेक करना होता है। चलिए, तो यहाँ बच्चे वो क्या बन जाएगा, रेजिडेंट बन जाएगा। आइए थर्ड पॉइंट क्या है, 153 डेज रहा है सर, तो सोच कर देखो 153 डेज रहा है, क्या उसकी पहली जो बेसिक कंडीशन है क्या वो पूरी हो पाई, पहली बेसिक कंडीशन नहीं सर, 153 डेज रहा है, ये पूरी नहीं हो पाई। क्या ये पूरी हो पाई सेकंड बेसिक कंडीशन, ध्यान दो सर 153 डेज रहा है तो ये वाला तो पूरा हो गया, लेकिन साथ साथ आपको ये भी चेक करना होता है क्या ये चीज़ पूरी हो पाई, नहीं होगी। पता क्यों, क्योंकि वो फर्स्ट टाइम इंडिया आया है। अगर कोई बंदा फर्स्ट टाइम इंडिया आया तो पिछले चार परसेंट प्रीवियस ईयर में वो कितने दिन रहा होगा सर, शून्य बटा सन्नाटा, वेरी वेरी गुड। तो यहाँ पे वो भाई क्या हो जाएगा, नॉन रेजिडेंट हो जाएगा। I hope आपको बात समझ आया है। आगे चलिए कुछ और अच्छी अच्छी बातें समझते हैं। बच्चे एंडी है, एक ब्रिटिश नेशनल है, पहली बार इंडिया आया है, ठीक है ना, ड्यूरिंग दो हज़ार सोलह सत्रह, सोलह सत्रह में पहली बार इंडिया आया था, बहुत बढ़िया।
और वो कितने कितने दिन रहा है, सोलह सत्रह में, सत्रह अठारह, अठारह उन्नीस, उन्नीस बीस और बीस इक्कीस में इतने इतने दिन इंडिया में रहा है। रेजिडेंट, Residential Status निकालना है असेसमेंट ईयर इक्कीस बाईस का, दैट मीन्स प्रीवियस ईयर बीस इक्कीस का। तो हमने ये देखना है कि भाई कितने कितने दिन वो इंडिया रहा है, बड़े ध्यान से देखना। तो हमने इस साल में ये देखना है कि वो असेसी क्या यहाँ पर बीस इक्कीस के अंदर रेजिडेंट है कि नहीं है। तो दो कंडीशन थी बच्चे, कौन कौन सी कंडीशन थी, 182 डेज और मोर रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में, वो तो पूरी हो नहीं रही क्योंकि यहाँ पर तो 70 डेज है। दूसरी कंडीशन क्या थी, 60 डेज और मोर, क्या यहाँ पर 60 डेज है, जी हाँ सर। और पिछले चार प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में प्लीज देखो क्या इनका टोटल 365 बनता है sir, 55 plus 60 plus 80 plus 160, sir ये तो बनता है 355 डेज। तो भाई 60 यहाँ पर होने चाहिए थे और 365 दिन एटलीस्ट इन चारों को मिला के होने चाहिए थे। क्या हो पाए? नहीं सर, ये तो 365 ही, 355 ही है। तो ये दोनों कंडीशन तो पूरी हो नहीं पाई, ठीक है ना, मतलब जो सेकंड बेसिक कंडीशन था वो पूरा हो नहीं पाया, तो भाई क्या बन जाएगा, नॉन रेजिडेंट ही रह जाएगा। आई होप आपको बात समझ आया होगा। चलिए अब तो ये बेसिक कंडीशन है, इन दोनों को हम क्या कहते हैं बच्चा, इन्हें हम कहते हैं बेसिक कंडीशंस, ठीक है ना, बेसिक कंडीशंस। अब ना कुछ इंपॉर्टेंट बात समझा रहा हूँ, बड़े ध्यान से सुनना। इन बेसिक कंडीशंस का ना तीन एक्सेप्शंस हैं, ठीक है ना, तीन एक्सेप्शन। अब एक एक्सेप्शन तो आपने ऑलरेडी पढ़ा होगा, ठीक है ना, पहले भी अगर आपने कहीं से भी टेक्स्ट पढ़ा है, एक एक्सेप्शन तो आपको पता होता है, ठीक है ना। बाकी जो दो एक्सेप्शन है वो अमेंडमेंट्स हैं, ठीक है ना। तो पहली एक्सेप्शन आपको समझाता हूँ क्या है बच्चे। बोला गया in the following cases condition two of section six one, basically second condition का बात किया जा रहा है। कहते हैं जो सेकंड कंडीशन है वो इररिलेवेंट हो जाएगी। मैं आपको समझाता हूँ क्यों, ठीक है ना, आगे देखेंगे एक बार। कहा गया यहाँ पर इन्होंने समझाया कि भाई देखो, अगर कोई इंडियन सिटीजन है who leaves India for, uh, who leaves India during the previous year for employment purpose, कहा गया अगर कोई इंडियन सिटीजन है, इंडियन ओरिजिन नहीं लिखा, अगर कोई सिटीजन ऑफ इंडिया है, इंडिया छोड़कर बाहर जा रहा है, किसके लिए सर, नौकरी करने के लिए, नौकरी करने के लिए, ठीक है। दूसरा, अगर कोई इंडियन सिटीजन है who leaves India during the previous year as a crew member of an Indian ship, Indian ship में जो क्रू मेंबर नहीं होते उस तरह उन्होंने भारत छोड़ा है, ठीक है ना। तो दो लोगों की बात करा गया, पहला इंडियन सिटीजन कौन है बच्चे, जो इंडिया छोड़कर बाहर गए हैं फॉर एम्प्लॉयमेंट पर्पस। दूसरा बंदा कौन है बच्चे, इंडियन सिटीजन जिसने इंडिया छोड़ा है as a crew member of an Indian ship, ठीक है ना, इंडियन वेसल। इन लोगों के लिए क्या बोला गया, इनको सिर्फ एक ही कंडीशन, इनको सिर्फ एक ही कंडीशन मानना है। अगर आपको बच्चे रेजिडेंट होना है, अगर इन लोगों को रेजिडेंट होना है इंडिया में, तो दो बेसिक कंडीशन थी ना, जी सर दो बेसिक कंडीशन था, तो कहा गया उनमें से इनको एक ही कंडीशन मानना है, एक ही कंडीशन। सर वो कौन सा है, उनको सिर्फ कौन सा मानना है कि आप अगर एक सौ बयासी दिन या उससे ज्यादा हो इंडिया में तो आप रेजिडेंट माने जाओगे। सर इसका मतलब वो 60 डेज वो वाला कंडीशन नहीं मानना ना, वो नहीं मानना। एक्चुअली लॉ मेकर्स ने ना इस बात को पता है कैसे लिखा, मैं आपको समझाता हूँ। लॉ मेकर ने कहा कि सुनो भाई, ये जो दो लोग हैं ना, ध्यान से सुनना, कौन लोग, Indian citizen, Indian citizens who leaves India, who leaves India किसके लिए? For employment purpose, for employment purpose यानी कि बाहर विदेश में गए हैं, या as a crew member of an Indian ship, of an Indian ship. इन लोगों के लिए क्या बोला गया? इन लोगों के लिए बोला गया कि सुनो भाई, ये जो सेकंड कंडीशन थी ना, ये जो सेकंड कंडीशन थी, सेकंड बेसिक कंडीशन, मैंने कहा लॉ में लिखा गया, ध्यान से सुनना, सरकार कहती है ये जो सेकंड बेसिक कंडीशन है ना, मैंने कहा हाँ जी आगे बोलो, कहते इसमें जो आपका, इसमें जो आपका 60 डेज था ना, मैंने कहा इसको आपने ना 182 डेज रीड करना है। सरकार ने ऐसे बोला, मतलब लॉ मेकर्स ऐसे बोलते हैं कि 60 डेज को रिप्लेस करके कितना रीड करना है आपने, 182 डेज। सोच के देखो, अगर यहाँ पर 182 डेज बन गया, ये तो सिर्फ एक बेसिक कंडीशन ये वाली बन जाएगी। क्या इसमें और इसमें कोई फर्क नजर आया? नहीं सर, कोई फर्क ही नहीं है भाई, दोनों में से एक पूरी करनी होती है ना। लॉ मेकर्स कहते हैं कि 60 को रिप्लेस करके 182 कर दो सेकंड बेसिक कंडीशन में, तो ये तो पहले के बराबर हो गया, इसमें और इसमें फर्क क्या हुआ सर? इसमें और इसमें कोई फर्क नहीं हुआ। तो इसका मतलब क्या ये हमें मानने की जरूरत है? नहीं sir, now this condition is no relevance at all. ये वाली, ये वाली 365 दिन, पिछले फोर प्रोसीडिंग प्रीवियस में 365 दिन से ज्यादा, ठीक है ना, तो ये मानने की आपको जरूरत ही नहीं है। तो सीधी सी बात है भाई, ऑल इन ऑल इनका कंक्लूजन क्या निकलता है? इनका कंक्लूजन है अगर कोई सिटीजन ऑफ इंडिया है, इंडिया मतलब भारत छोड़ा है उसने for the purpose of employment, या किसी इंडियन शिप का क्रू मेंबर के तौर पर उन्होंने इंडिया छोड़ा है, तो उनको सिर्फ एक कंडीशन माननी है, वो कौन सी है सर? अगर उनका स्टे इंडिया में 182 डेज और मोर रहता है तभी वो क्या होंगे सर? तभी वो रेजिडेंट होंगे, ठीक है ना। इनका जो सेकंड बेसिक कंडीशन है जो 60 डेज और मोर वाला, वो इनके ऊपर लागू नहीं होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। दूसरी एक्सेप्शन है, ये अमेंडमेंट है, very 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 important amendment, ठीक है ना, वेरी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट। ध्यान से सुनना क्या बोला गया। कहा गया अगर कोई इंडियन सिटीजन है, अगर कोई इंडियन सिटीजन है या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है, sir person of Indian origin कौन होता है बच्चे? जिसके जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं, ठीक है ना, मतलब मैटरनल और पैटर्नल दोनों वाली साइड, ठीक है ना, जिनके अगर ग्रैंड पेरेंट्स हैं, अगर ग्रैंड पेरेंट्स या पिताजी, अगर वो खुद भी, अगर कोई अनडिवाइडेड इंडिया में पैदा होता है तो वो इंडियन ओरिजिन का बंदा होता है। अनडिवाइडेड इंडिया यानी कि भारत की आज़ादी से पहले जब पाकिस्तान भी साथ था, ठीक है ना, बांग्लादेश भी साथ था, तो अगर कोई भी शख्स अनडिवाइडेड इंडिया में पैदा हुआ है तो उसे क्या माना जाता है? पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन। तो बड़े ध्यान से सुनना, अगर कोई इंडियन ओरिजिन या person of Indian origin comes on a visit to India, O O O O O India visit करने आए हैं, जा नहीं रहे, इंडिया विजिट करने आ रहे हैं, बड़े ध्यान से देखना। अगर कोई इंडियन सिटीजन या कोई इंडियन ओरिजिन, ये क्या करने आ रहे हैं बच्चे? इंडिया आ रहे हैं। सर क्या करने आ रहे हैं? विजिट करने आ रहे हैं, घूमने फिरने आ रहे हैं, इंडिया विजिट करने आ रहे हैं ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर। तो बोला गया इनके ऊपर मॉडिफाइड कंडीशन लागू होगी। अब सर ये मॉडिफाइड कंडीशन क्या है? वेरी इंपॉर्टेंट, इस साल का अमेंडमेंट है, शायद आपने नहीं पढ़ा होगा, ध्यान से सुन लेना। कहा गया अगर इन लोगों का, मतलब किन लोगों का, Indian citizen, person of Indian origin जो कि इंडिया विजिट करने आए हैं, अगर इन लोगों का टोटल इनकम, अगर इन लोगों का टोटल इनकम पंद्रह लाख से ज़्यादा है, सर कौन सा टोटल इनकम जो कि इंडिया से कमाया है, basically other than income from foreign sources, basically जो इंडिया से कमाया है इन्होंने इनकम, ठीक है ना। फिर से सुनो, बेसिकली इंडियन इनकम की बात की जा रही है, इंडियन इनकम। तो यहाँ पर मेन चीज़ आपने क्या समझनी है, अगर कोई इंडियन सिटीजन या person of Indian origin India visit करने आ रहे हैं ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर, और अगर उनकी बच्चे इंडियन इनकम मतलब इंडिया से इनकम जो उनकी एक्रू और अराइज, एक्रू और अराइज हो रही है, अगर वो पंद्रह लाख से ज़्यादा है, तो सरकार कहती कि सुनो वो जो सिक्सटी डेज थे ना उनको हम रिप्लेस करके कितना कर रहे हैं, वन ट्वेंटी डेज कर रहे हैं। ओके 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 सर क्या मतलब, बड़े ध्यान से देखना, इसको भी समझा दूंगा, बड़े ध्यान से देखो अभी तक कहानी क्या चल रही है। सरकार ने सिर्फ इतनी सी बात बोली, अगर कोई बच्चे इंडियन सिटीजन है, ठीक है सर, या person of Indian origin, person of Indian origin, ये लोग क्या करने आ रहे हैं बच्चे, इंडिया विजिट करने आ रहे हैं, इंडिया विजिट करने। इन लोगों को बोला गया कि भाई आपकी टोटल इनकम, आपकी टोटल इनकम इंडिया से, फ्रॉम इंडिया मतलब other than foreign sources, India से क्या पंद्रह लाख से ज़्यादा है, क्या पंद्रह लाख से ज़्यादा है? हमने कहा हाँ। कहते सुनो तुम्हारे लिए एक नया रूल है। मैंने कहा क्या? ये जो सेकंड बेसिक कंडीशन में सिक्सटी डे, सिक्सटी डेज लिखा था ना, मैंने कहा, कहते आप लोगों के लिए कितना है, वन ट्वेंटी डेज है। ओ ओ ओ एक सौ बीस दिन, पहले वन एटी टू होता था यहाँ पे, ठीक है ना, कितना कर दिया गया एक सौ बीस दिन। इसका मतलब सरकार ने क्या बोला, अगर आप लोग, अगर आप लोग इन लोगों को बोला अगर ये वन ट्वेंटी डेज हो गया, इसका मतलब इन लोगों को रेजिडेंट होने के लिए, मतलब इन लोगों को resident, resident and not an ordinary resident होने के लिए ये कंडीशन माननी पड़ेगी। सर कौन सी, ध्यान से देखना, ये वाली कंडीशन। सर हमें कुछ समझ नहीं आया, बड़े ध्यान से देखो, कोई बात नहीं है, ध्यान से समझना, अमेंडमेंट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। एक चार्ट दिखा रहा हूँ, यहाँ से समझने का प्रयास करते हैं। अभी तक हमने इतनी सी बात सीखी कि सर अगर कोई भी एसएससी, कोई भी एसएससी का पीरियड ऑफ स्टे कितना रहता है, वन एटी टू डेज या उससे ज़्यादा, तो वो रेजिडेंट है, ठीक है सर। अगर नहीं तो सर एक कंडीशन चेक करो, सिक्सटी डेज से ज़्यादा और साथ में फोर प्रोसीडिंग प्रीवियस ईयर में तीन सौ पैंसठ दिन से ज़्यादा, तब भी वो क्या बन जाएगा, रेजिडेंट बन जाएगा। लेकिन सर अगर ये भी नहीं है, लेकिन सर अगर ये भी नहीं है तो आप यहाँ पे आ जाएंगे, यहाँ पे क्या होगा वो देखा जाएगा। लेकिन ध्यान से सुनना, अमेंडमेंट क्या है, अमेंडमेंट ये जो सिक्सटी डेज है ना बच्चे, ये जो सिक्सटी डेज है, यहाँ पे एक्सेप्शन की कहानी पढ़ रहे हैं हम, ठीक है ना, एक्सेप्शन। तो एक छोटा सा एक्सेप्शन है, ध्यान से देखिएगा, ये जो बी एक्सेप्शन पढ़ रहे हैं, बी एक्सेप्शन है, exception number B, second exception, ध्यान से देखना। कहा गया अगर कोई भाई सिटीजन ऑफ इंडिया है, ठीक है, या इंडियन ओरिजिन है, ठीक है, बीइंग आउटसाइड इंडिया, बाहर रहते हैं लेकिन इंडिया विजिट करने आ रहे हैं, ओके, और साथ ही साथ अगर उनके बच्चे टोटल इनकम फ्रॉम इंडिया पंद्रह लाख से ज़्यादा है, ठीक है, उन लोगों के लिए क्या बोला गया कि भाई ये जो सिक्सटी डेज वाली लिमिट है ना, इसको सिक्सटी मत पढ़ना। मैंने कहा क्या पढ़ें फिर, सरकार कहती है इसको वन ट्वेंटी पढ़ो। तो सोच के देखो यहाँ पर क्या लिमिट आ गई, वन ट्वेंटी डेज से कम, मतलब, आ, मतलब अगर एटलीस्ट वन ट्वेंटी डेज इंडिया में रह जाते हैं लेकिन लेस देन 182 डेज और साथ ही साथ तीन सौ पैंसठ दिन में बच्चे पिछले फोर प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में तीन सौ पैंसठ दिन से ज़्यादा रह जाते हैं तो इनका जो स्टेटस रहेगा वो क्या रहेगा? नॉट एन ऑर्डिनरी रेजिडेंट, ठीक है ना, not an ordinary, very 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 important. ये सरकार ने इनको मनवाया है कि आप नॉट एन ऑर्डिनरी रेजिडेंट हो। पहले क्या होता था बच्चे, पहले इस अमेंडमेंट से पहले ये बात होती ही नहीं थी, ये बात होती नहीं थी। इन लोगों के लिए सिर्फ इतनी सी बात थी, इन लोगों के लिए ऊपर पता है क्या प्रोविजन होता था इन लोगों का? सरकार कहती थी कि आप 60 डेज को, ये जो 60 डेज है ना, आप कितना हो जाएगा रिप्लेस करके 182 कर लो। सरकार पहले ये बोलती थी। इसका मतलब अगर, अगर ये लोग थे citizen of India, Indian origin, outside India है, इंडिया विजिट करने आए, टोटल इनकम 15 लाख से ज़्यादा, इन लोगों के लिए कुछ था ही नहीं। ये लोगों के लिए मेन चीज़ क्या थी, अगर ये इंडिया में 182 डेज से ज़्यादा रह जाए, इनके ऊपर सिर्फ यही कंडीशन, एक बेसिक कंडीशन लागू होती थी। तो सरकार पहले कहते थे कि ये रेजिडेंट है, ये आज भी है, लेकिन सरकार ने जान के जो लोग नॉन रेजिडेंट हो रहे थे ना, नॉन रेजिडेंट, उनको ज़बरदस्ती resident and not an ordinary resident बनवाया है, ठीक है ना। उन्होंने ज़बरदस्ती सरकार ने इनको क्या बनाया है, आर एन आर। सरकार ने क्या बोला, सरकार सिर्फ इतनी सी बात कहती कि इन लोगों को पकड़ा जाना चाहिए। कैसे पकड़ा, ध्यान से ऑब्जर्व करना। सरकार ने सिर्फ इतनी सी बात कही कि भाई, कि भाई ध्यान से देखिएगा कि अगर आप सिटीजन ऑफ इंडिया हैं, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है, आउटसाइड इंडिया रहते हैं, इंडिया में विजिट करने आए हैं, और अगर आपकी टोटल इनकम इंडिया से 15 लाख से ज़्यादा है, तो भाई आपका पीरियड ऑफ स्टे कितना है? क्या प्रीवियस ईयर में 120 दिन एटलीस्ट है, एटलीस्ट 120 दिन, लेकिन लेस देन 182 डेज, ठीक है ना, क्योंकि 182 डेज वाली कंडीशन तो यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है ना, वो यहाँ पे पहुंच जाएंगे आप 182 या उससे ज़्यादा। सरकार कहती है एटलीस्ट 120 डेज या उससे ज़्यादा है, लेकिन, लेकिन लेस देन 182 डेज। मैंने कहा हाँ। कहते कितने दिन रहे हो? मैंने कहा 130 दिन। कहते शाबाश। कहते अच्छा पिछले चार प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में क्या 365 दिन से ज़्यादा है? मैंने कहा हाँ। कहते मुबारक हो, आप क्या बन गई हैं, resident and not an ordinary resident. आपको पता है सरकार ये क्यों बनवा रही है सबको? सरकार ने ये क्यों बनवाया आर एन ओ आर? सर क्यों? वैसे वो शख्स क्या होना था बच्चे, वैसे वो शख्स होना था आपका एन आर। सोच के देखो, वैसे वो शख्स आपका क्या होना था, एन आर। सरकार ने जबरदस्ती क्या बना दिया उसे, आर एन ओ आर। तो उसके कुछ ना कुछ ज़्यादा इनकम सरकार टैक्सेबल करवाना चाहती है, ठीक है ना। तो ये कहानी हो रही है, बस ध्यान रखना है आपने। ये छोटा सा अमेंडमेंट है। इसके अलावा सर अगर हम प्रीवियस ईयर में 120 दिन भी नहीं रहे, मतलब अगर हम इंडियन सिटीजन है या इंडियन या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है, आउटसाइड इंडिया रहते हैं, इंडिया विजिट करने आए, टोटल इनकम 15 लाख से ज़्यादा है हमारी, और अगर आप इंडिया में 120 दिन से भी कम रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं, आप पहले भी नॉन रेजिडेंट थे, अब भी नॉन रेजिडेंट ही हैं, ठीक है ना। हमने तो इन लोगों को पकड़ा है, सिर्फ इन लोगों को। आगे देखिए सर, अगर एक और बात बताइए, अगर मैं सिटीजन ऑफ इंडिया हूँ, इंडियन ओरिजिन या इंडियन ओरिजिन का हूँ, आउटसाइड इंडिया रहता हूँ, इंडिया विजिट करने आया हूँ, और मेरी जो टोटल इनकम है फ्रॉम इंडिया वो 15 लाख है या उससे कम है, 15 लाख या उससे कम है, तो सरकार कहती ना ना तुम लोगों पे एक्सेप्शन नहीं लागू होती, तुम लोगों के लिए पुराना रूल ही है, एटलीस्ट वन, तुम लोगों के लिए सिर्फ एक रूल है, 182 डेज या उससे ज़्यादा, बस और कुछ नहीं है।
समझ आ रही है बच्चे बात? प्लीज़ बोलिए। तो कहानी समझना क्या थी, कहानी समझो क्या थी, आइए प्लीज़ बड़े ध्यान से, इंपॉर्टेंट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। तो सरकार ने क्या बोला, अगर कोई बच्चे सिटीजन ऑफ इंडिया है या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है, इंडिया विजिट करने आए हैं, रहते कहाँ पर है सर? आउटसाइड इंडिया रहते हैं, आउटसाइड इंडिया, इंडिया विजिट करने आए, और अगर उनकी टोटल इनकम अच्छे फ्रॉम, फ्रॉम इंडियन सोर्सेज कितनी है, पंद्रह लाख से ज़्यादा है सर, तो इन लोगों के लिए क्या बोला गया, ध्यान से देखो, इन लोगों से क्या पूछा गया, आपका पीरियड ऑफ स्टे पूछा गया। अगर बच्चे इनका period of stay less than one twenty days है, लेस देन वन ट्वेंटी डेज, तो ये क्या है भाई, तो ये सीधा क्या बन जाएंगे, नॉन रेजिडेंट। फिर पूछा गया क्या वन ट्वेंटी टू डेज और मोर है, मैंने कहा, कहते but less than, but less than one eighty two days है, मैंने कहा but less than one eighty two days है। सरकार साथ में क्या पूछ रही है, अच्छा फिर पूछती अच्छा ये बताओ, अच्छा ये बताओ, ये वाली कंडीशन ठीक है ना, अच्छा ये बताओ पिछले चार प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में क्या तीन सौ पैंसठ दिन और मोर है, पिछले चार प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में तीन सौ पैंसठ दिन से ज़्यादा हमने कहा, तो ठीक है तुम एन आर नहीं हो, तुम क्या बन जाओगे, R N O R, resident and not an ordinary resident. फिर सरकार ने पूछा अच्छा ये बताओ वन एटी टू डेज और मोर है, वन एटी टू डेज और मोर, मैंने कहा, तो कहते भाई एक सौ बयासी दिन से ज़्यादा है तब तो तुम रेजिडेंट ही हो, ठीक है ना, तब तो तुम क्या हो, रेजिडेंट ही हो, तब तो तुम क्या हो, रेजिडेंट ही हो। क्लियर है बच्चे, आसान है, कोई दिक्कत तो नहीं है, प्लीज़ बताइए, आसान है। चलिए तो ये सारी कहानी है, ठीक है ना, ये सारी कहानी है। आइए आई होप आपको बात समझ आया होगा, ठीक है ना। तो पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन मैंने आपको बता दिया कौन होता है बच्चे, a person is deemed to be Indian origin if he या वो और either of his parents और grandparents were born in undivided India. Grandparents का मतलब बच्चे पटर्नल भी हो सकता है, मटर्नल भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। सर फॉरेन सोर्सेज वाली इनकम का मतलब क्या है? फॉरेन सोर्सेज का मतलब होता है कि अगर आपने कोई इनकम एक्रू और अराइज की है इंडिया, मतलब आउटसाइड इंडिया, अगर कोई इनकम एक्रू और अराइज की है outside India and which is not deemed to accrue और अराइज इन इंडिया, वो वाली इनकम कौन सी होती है बच्चे? फॉरेन सोर्सेज। बेसिकली बाकी सारी इनकम कौन सी होगी? इंडिया, इंडिया वाली इनकम, ठीक है ना। तो टोटल इनकम इंडिया वाली जो है वो पंद्रह लाख से आपकी ज़्यादा होनी चाहिए। चलिए तीसरी एक्सेप्शन क्या है, ये भी अमेंडमेंट है, ध्यान से देखिएगा, ये भी आपका क्या है बच्चे, अमेंडमेंट, ये भी अमेंडमेंट है, पहली बार पढ़ेंगे। ये क्या बोला गया है, ये बेसिकली आपको डीम्ड रेजिडेंट बनाया जा रहा है, डीम्ड रेजिडेंट। और याद है ना, अगर कोई भी शख्स डीम्ड रेजिडेंट बन जाता है उसको कौन सा स्टेटस मिल जाता है सर, आर एन ओ आर का स्टेटस मिल जाता है। तो कौन शख्स डीम्ड रेजिडेंट है, ध्यान से सुनना। अगर कोई भी शख्स बच्चे सिटीजन ऑफ इंडिया है, यहाँ इंडियन ओरिजिन शब्द नहीं लिखा है लॉ मेकर ने, तो सिटीजन ऑफ इंडिया को डीम्ड रेजिडेंट बनाया गया। क्यों बनाया गया मैं आपको समझाऊंगा। अगर कोई भी शख्स सिटीजन ऑफ इंडिया है, अगर उसकी टोटल इनकम, अगर उसकी टोटल इनकम इंडियन सोर्सेज से कितनी है बच्चे, पंद्रह लाख से ज़्यादा, और वो कोई भी बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई नहीं कर पा रहा, ठीक है ना, कोई भी बेसिक कंडीशन, यानी कि एक सौ बयासी दिन से ज़्यादा, साठ प्लस तीन सौ पैंसठ दिन से ज़्यादा वाली जो कंडीशन था फोर प्रोसीडिंग प्रीवियस ईयर में, कोई सेटिस्फाई नहीं कर पा रहा। और बच्चे उसका जो टैक्स लायबिलिटी है किसी और देश में वो रेजिडेंट भी नहीं है, तो सरकार कहती है आप इंडिया में रेजिडेंट हैं। सर कैसे, मैं आपको समझाता हूँ, बड़े ध्यान से ऑब्जर्व करना, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। बच्चे कोई लोग होते हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, high net worth individuals, high net worth individuals, ठीक है ना। बेसिकली इन्हें एच एन आईज बोलते हैं, H N Is, high net worth individual, H W भी बोला जाता है, नॉर्मली एच एन आई बोलते हैं, हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स। ये लोग पता है क्या करते हैं, ये लोग ना किसी भी देश में रेजिडेंट नहीं होते। जैसे मैं आपको समझाता हूँ, सोच के देखो आपके देश में कंडीशन क्या है, इंडिया में क्या कंडीशन है। सर इंडिया में अगर आप एक सौ बयासी दिन से ज़्यादा इंडिया में रह जाएँ तो आप रेजिडेंट है, ठीक है। दूसरी कंडीशन क्या है, सिक्सटी डेज और मोर प्रीवियस ईयर में और फोर प्रोसीडिंग प्रीवियस ईयर में तीन सौ पैंसठ दिन से ज़्यादा, तब भी इंडिया में क्या हो जाएंगे, रेजिडेंट। तो बेसिकली अगर साठ से कम रह गए इंडिया में, फॉर एग्जांपल अगर इंडिया में मान लो फिफ्टी नाइन डेज रहते हैं, तो क्या दोनों बेसिक कंडीशन में से कोई भी एक पूरी होगी? कोई नहीं पूरी होगी। आपकी ये भी पूरी नहीं होगी, ये भी पूरी नहीं होगी। That means आप इंडिया में क्या बन जाएंगे सर, हम इंडिया में तो नॉन रेजिडेंट बन जाएंगे। अगर मेरे पास कोई भी कंडीशन पूरी नहीं हो रही, ना ही मेरी ये वाली पूरी हो रही, ना ही मेरी दूसरी पूरी हो रही, मतलब बेसिकली कोई भी पूरी नहीं हो रही, ना ही मेरी पहली बेसिक कंडीशन पूरी हुई, ना ही ये वाली मेरी बेसिक कंडीशन पूरी हुई, तो अगर दोनों में से कोई भी पूरी नहीं हो रही, मैं इंडिया में क्या बन जाऊंगा बच्चे, मैं इंडिया में बन जाऊंगा नॉन रेजिडेंट, ठीक है ना। चलो ये तो मुझे पता है। अब देखना सरकार ने कैसी गुगली फेंकी है, ठीक है ना, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। सरकार ने किन लोगों के लिए किया है पहले तो वो समझ लीजिए, सरकार ने किन लोगों को फंसाया है यहाँ पर, ठीक है ना। सरकार कहती ये जो लोग हैं ना हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल, ये नालायक क्या करते हैं, ये प्लान बनाते हैं कि किसी भी देश में कैसे रेजिडेंट नहीं होना, क्योंकि कोई भी रेजिडेंट होता है ना तो उनकी ग्लोबल इनकम उन असेसेस का टैक्सेबल होता है, ग्लोबल इनकम पर टैक्स लगता है मैक्सिमम इनकम पर। तो स, तो असेसेस क्या करते हैं लोग, इंडिविजुअल क्या करते हैं ये लोग, जैसे मान लो इंडिया में कहते हैं कि इंडिया में रूल क्या है, इंडिया में कहते हैं कि मुझे सिक्सटी डेज से कम रहना है, ठीक है ना, किससे किससे कम रहना है, सिक्सटी से कम रहना है। फिर मान लो मान लो यूएसए में जो रेजिडेंशियल रेजिडेंशियलशिप स्टेटस है वहाँ के हिसाब से वो कहते हैं कि हमें यूएसए में एट्टी डेज से कम रहना है। इस तरह मान लो दुबई में कहते हैं कि दुबई में कितना है, फॉर एग्जांपल कहते हैं मुझे चालीस दिन से कम रहना है। मान लो कहते हैं जापान में, जापान में कितना है, मान लो कहते हैं यहाँ पे यहाँ पे सिक्सटी डेज से कम है। तो ऐसे करके ना, अब ये लोग कौन है, हाई नेटवर्थ, जिनके पास खूब मोटा पैसा होता है। ये लोग क्या करते हैं, किसी भी देश में रेजिडेंट नहीं होते। सोच के देखो, किसी भी देश में रेजिडेंट हो ही नहीं रहे हैं। और सरकार कहती अरे ये निकम्मे कौन है, सरकार ने देखा, सरकार ने एक लूप होल निकाला, सरकार कहती कौन लोग हैं, क्या ये सिटीजन ऑफ इंडिया है? लोग कहते हैं हाँ ये सिटीजन ऑफ इंडिया है। अच्छा ये बताओ सिटीजन ऑफ इंडिया है, क्या एक खूब मोटा पैसा कमा रहे हैं? जी हाँ। लोग कहते हैं सर ये तो एच एन आईज है, हाई नेटवर्थ, मतलब करोड़ों की इनकम है, ठीक है ना, हर जगह घर है, इंडिया में, यूएसए में, दुबई, दुबई में, जापान में, हर जगह घर है।
अच्छा, क्या ये किसी कंट्री में रेजिडेंट हो रहे हैं? सरकार कहती, मतलब लोगों ने देखा कि ना सर ये किसी कंट्री में रेजिडेंट नहीं हो रहे, तो सरकार कहती अरे वाह ये तो बड़ा अच्छा तरीका अपनाया इन्होंने। That means high net worth individual होने के बावजूद भी किसी कंट्री में रेजिडेंट ना होने के कारण अपनी मैक्सिमम इनकम एग्जाम्प्ट करवा रहे हैं, ठीक है ना, अपनी मैक्सिमम इनकम एग्जाम्प्ट करवा दे रहे हैं। तो यहाँ पे सरकार ने एक लूप होल देखा और सरकार कहती है कि इनको रोकना चाहिए। तो सरकार ने देखना क्या कानून बनाया, ये इस साल की अमेंडमेंट है, ध्यान से सुन लेना। सरकार क्या कहती, अगर कोई भी शख्स नॉन रेजिडेंट बन जाए ना, देखना बड़े ध्यान से, अगर कोई भी शख्स नॉन रेजिडेंट बन जाए, सीधी सी बात है नॉन रेजिडेंट कैसे बना, बना जा रहा है, अगर आप एक सौ बयासी दिन भी नहीं इंडिया में रहे या साठ दिन भी इंडिया में नहीं रहे during the relevant previous year, तो आप नॉन रेजिडेंट हैं। सरकार कहती अगर कोई भी शख्स नॉन रेजिडेंट बन जाएगा, दैट मीन्स अगर यहाँ पर पहुँच जाएगा, तो नीचे एक एरो लगाई, वो एरो क्या कहती है, ये अमेंडमेंट है सेक्शन सिक्स वन है, ध्यान से सुनना। सरकार ने पूछा क्या आप सिटीजन ऑफ इंडिया हो, मैंने कहा। सरकार ने पूछा क्या आपकी टोटल इनकम फ्रॉम इंडिया पंद्रह लाख से ज़्यादा है, मैंने कहा। फिर सरकार ने पूछा क्या आप किसी और कंट्री में रेजिडेंट हो पा रहे हो, मैंने कहा नहीं। कहती कोई बात नहीं, हमारी कंट्री में रेजिडेंट हो जाओ। मैंने कहा कौन से, ऑर्डिनरी? कहते ना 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 ना, not an ordinary, not an ordinary. इसे बोलते हैं डीम्ड रेजिडेंट। इसे क्या बोलते हैं, डीम्ड रेजिडेंट। आपको याद है एक और केस में जबरदस्ती सरकार ने नॉट एन ऑर्डिनरी रेजिडेंट अपनाया था, ये वाला केस। इन लोगों को भी क्या बनाया गया, जबरदस्ती क्या बनाया गया, नॉट एन ऑर्डिनरी रेजिडेंट। ये लोग कौन थे बच्चा, ये लोग थे सिटीजन ऑफ इंडिया जो आउटसाइड इंडिया रहते हैं। सोच के देखो ये लोग कौन है, सिटीजन ऑफ इंडिया या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, बाहर रहते हैं आउटसाइड इंडिया। ये लोग होते हैं जो इंडिया विजिट करने आए हैं, लेकिन टोटल इनकम पंद्रह लाख से ज्यादा है। इन लोगों से पूछा गया क्या आप एक सौ बीस दिन या एक सौ बयासी दिन से कम है, एक सौ बीस दिन से ज्यादा, एक सौ बीस दिन या उससे ज्यादा या एक सौ बयासी दिन से कम है, और पिछले चार प्रोसीडिंग प्रीवियस में क्या तीन सौ पैंसठ दिन से ज्यादा है? सरकार कहते हैं हाँ। तो मुबारक हो, आप आर एन ओ आर हो। यहाँ भी तो बोला था सेम चीज, यहाँ भी इन लोगों को फंसा लिया गया, ठीक है ना, सेम इस तरह इस तरीके से इन लोगों, ये लोग कौन है, ये सिटीजन ऑफ इंडिया है, वो लोग हैं जो मोटा पैसा कमा रहे हैं, कहीं भी कहीं भी रेजिडेंट नहीं हो रहे। तो सरकार कहती है कोई बात नहीं, आप इंडिया में रेजिडेंट हो, लेकिन कौन से, ऑर्डिनरी नहीं बनाया, वो तो बना ही नहीं सकते थे ना भाई, दिन ही नहीं है उतने यहाँ पे उनके रहने वाले, ठीक है ना, साठ दिन भी नहीं, नहीं रहे वो तो लोग। तो कौन सा रेजिडेंट बनाया, नॉट एन ऑर्डिनरी रेजिडेंट बनाया गया। आई होप आपको बात समझ आई है। तो ये आपकी अमेंडमेंट है, ध्यान रखिएगा। और इस बार बच्चे कोविड नाइन्टीन की वजह से सरकार ने थोड़ा सा एश्योरेंस भी दिया है उन फॉरेन मतलब एन आर आईज को और जो फॉरेन नेशनल्स हैं उनको एश्योरेंस दिया गया कि भाई कोविड नाइन्टीन की वजह से जो आप यहाँ में इंडिया में स्टे रहे हैं, इंडिया में स्टे किया आपने काफ़ी दिन, तो वो आपका रेजिडेंशियलशिप स्टेटस के लिए टैक्सेशन पर्पज़ के लिए काउंट नहीं किया जाएगा, ठीक है ना। तो एश्योरेंस दिया गया है, इसके लिए निश्चिंत हो जाइए।
एक छोटा सा इलस्ट्रेशन है, ध्यान से देखिएगा। मिस पॉल है बच्चे, एक इंडियन सिटीजन है, इंडिया छोड़ा था उन्होंने बच्चे फॉर फर्स्ट टाइम, इंडिया छोड़ा है फॉर फर्स्ट टाइम फर्स्ट अप्रैल 2020 को, यानी कि 2020-21 के पहले दिन इंडिया छोड़ दिया है। For joining job in Tokyo. अच्छा प्लीज़ बताओ, क्या एम्प्लॉयमेंट पर्पज़ के लिए बाहर गई हैं? एम्प्लॉयमेंट पर्पज़, जी हाँ सर, एम्प्लॉयमेंट पर्पज़ के लिए बाहर गई हैं। याद है ना, अगर कोई भी शख्स इंडिया छोड़ता है, ध्यान से देखना, ये पहले एक्सेप्शन में कवर हुआ था, ध्यान से देखो कौन लोग थे। अगर कोई Indian citizen who leaves India for the previous year during the employment purpose, तो उनको लिए, उनके लिए क्या कंडीशन था? सिर्फ एक कंडीशन मानना था, इंडिया में, इंडिया में सिर्फ एक कंडीशन मानना था, अगर आप इंडिया में एक सौ बयासी दिन या उससे ज़्यादा रहते हो तो आप इंडिया में क्या हो बच्चा, रेजिडेंट है। चलिए, तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन। तो मिस पॉल है बच्चे, इंडियन सिटीजन है, पहली बार इंडिया छोड़ा है उन्होंने फॉर ऑन फर्स्ट अप्रैल 2020 और she came to India on eleventh Jan 2021 for only 170 दिन। तो ठीक है, एक अप्रैल को भारत छोड़ा है, इंडिया वापस लौटी है ग्यारह जनवरी को, 170 दिन के लिए रुकी है इंडिया में, ठीक है ना। और उन आपने रेजिडेंशियलशिप स्टेटस निकालना है फॉर बीस इक्कीस। एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, जिस दिन आपने भारत छोड़ा या जिस दिन आप इंडिया आए, भारत वापस आए, उस दिन माना जाएगा कि आप इंडिया में ही रेजिडेंट, मतलब इंडिया में ही आपका स्टे था, ठीक है ना, सीधी सी बात है। चलिए, तो आपने बेसिकली क्या देखना है, बीस इक्कीस यानी कि जो आपका प्रीवियस ईयर है, एक अप्रैल, एक अप्रैल 2020 से लेकर इकतीस मार्च 2021 तक आपका अगर पीरियड ऑफ स्टे एक सौ बयासी दिन से ज़्यादा हुआ तो आप रेजिडेंट हो जाएंगे, ठीक है ना, ध्यान रखना। तो बीस इक्कीस के बीच में आपका पीरियड ऑफ स्टे कितना है बच्चे, ध्यान ध्यान से देखिएगा। एक अप्रैल में, एक अप्रैल को आपने छोड़ा था भारत, इंडिया माना जाएगा, जनवरी फरवरी मार्च, ठीक है ना। अब सीधी सी बात है भाई, आप 170 दिन के लिए इंडिया आई हैं, कौन सी तारीख को, इलेवंथ जनवरी को, इलेवंथ जनवरी को लौटी हैं तो इलेवंथ जनवरी तो काउंट होगा ही, इकतीस का महीना होता है तो 21 दिन आप इंडिया में थी, फरवरी का 28 महीना, इकतीस महीना किसके बच्चे, मार्च के। That means इस साल आप कितना यहाँ पर रही हैं बच्चे, इक्यासी दिन, 81 डेज, ठीक है ना। तो सीधी सी बात है, अगर आप 81 डेज इंडिया में रही हैं, इसका मतलब, इसका मतलब क्या आप रेजिडेंट हैं इंडिया में? जी नहीं सर, इंडिया में आप क्या बन जाएंगे, नॉन रेजिडेंट बन जाएंगे। वो सिक्सटी डेज वाली कंडीशन यहाँ पे काउंट नहीं होगी। तो 2020-21 के अंदर आप कितने दिन इंडिया में थी, आप थी सर 81 डेज ही इंडिया में थे, एक सौ बयासी से कम है तो आप कौन बन जाएंगे, नॉन रेजिडेंट बन जाएंगे। उम्मीद है आपको बात समझ आई होगी। चलिए आगे देखिएगा। तो बच्चे क्या सर एक जगह पर रुकना कंपलसरी होता है? ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। Stay at same place in India is not compulsory या नॉट नेसेसरी। कॉन्टिन्यूस स्टे भी ज़रूरी नहीं होता, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। और जो पर्सन बच्चे कहाँ पर रहते हैं, टेरिटोरियल वाटर्स ऑफ इंडिया में रहते हैं, ठीक है ना, जैसे ये बेसिकली यहाँ पर रहते हैं, टेरिटोरियल वाटर्स ऑफ इंडिया में रहते हैं, वो माना जाएगा, वो माना जाएगा person shall be deemed to be reside in India, माना जाएगा कि वो इंडिया में ही रह रहे हैं। बात समझ आ रही है sir? Territorial waters of India में कौन रहता है? जैसे मान लीजिए एक इंडिविजुअल है, शिप में बेसिकली अपना सारा समय लगाते हैं, ठीक है ना, कहाँ पर, in the territorial waters of India. उन लोगों के लिए बोला गया कि माना जाएगा कि उनकी प्रेजेंस कहाँ पर है, इंडिया में ही है।
चलिए, तो अभी तक हमने क्या क्या कर लिया है, अभी तक सर हमने यही देख लिया है कि भाई रेजिडेंट, ध्यान से देखना अभी तक हमने क्या क्या कर लिया है कि कोई भी शख्स सर रेजिडेंट कैसे होता है, ठीक है ना, रेजिडेंट कैसे होता है और कोई भी शख्स नॉन रेजिडेंट कैसे बन जाता है। अगर दोनों बेसिक कंडीशन ये भी पूरी नहीं हो रही, ये भी पूरी नहीं हो रही, तो वो शख्स कौन होगा बच्चे, नॉन रेजिडेंट होगा। हमने ये देख लिया। अब मैं आगे आपको ये समझाना चाहता हूँ, अगर कोई शख्स रेजिडेंट बन जाए तो उसके आगे फर्दर दो कैटेगरीज निकलती हैं, ऑर्डिनरी या नॉट एन ऑर्डिनरी रेजिडेंट। वो कैसे होते हैं ध्यान से देखिएगा। तो उसे हम बोलते हैं एडिशनल कंडीशंस, ठीक है ना, या उसे हम बोलते हैं डुअल कंडीशंस। डुअल कंडीशंस बच्चे अगर आप रेजिडेंट बन चुके हो तो मुबारकबाद, आपको क्या बनाया जा रहा है, ऑर्डिनरी रेजिडेंट। कौन सा शख्स ऑर्डिनरी रेजिडेंट होता है, कौन सा शख्स ऑर्डिनरी रेजिडेंट होता है? अगर बच्चे वो दोनों एडिशनल कंडीशंस को पूरा कर दे, एडिशनल कंडीशंस, इसे हम बोलते हैं डुअल कंडीशंस। अगर कोई भी शख्स रेजिडेंट बनने के बाद, रेजिडेंट बनने के बाद अगर कोई भी शख्स दोनों कंडीशन को पूरा कर दे तो वो शख्स कौन बन जाएगा सर, वो शख्स बन जाएगा आर ओ आर। सर अगर इनमें से कोई भी कंडीशन ना पूरी हुई हो, ध्यान से सुनना, कोई भी कंडीशन, मतलब या तो ये नहीं पूरी हुई, मतलब इनमें से कोई भी एक भी अगर नहीं पूरी हुई, जैसे मान लो ये पूरी नहीं हुई ये हो गई, या ये पूरी नहीं हुई ये हो गई, या दोनों ही पूरी नहीं हुई, किसी भी कोई भी एक केस हो गया ऐसा, तो आप ऑर्डिनरी रेजिडेंट नहीं होंगे, आप बन जाएंगे नॉट एन ऑर्डिनरी रेजिडेंट, ठीक है ना। सिर्फ दो कंडीशन कौन सी, ध्यान से देखना। पहली कंडीशन है, अगर आप इंडिया में, ध्यान से सुनना, अगर आपने बच्चे सेवन प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में, क्या आपका period of stay seven thirty days और मोर है? अगर हाँ तो बहुत बढ़िया, अगर हाँ तो बहुत बढ़िया। फिर पूछा जाएगा आपके पिछले दस प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में क्या आप दो बार रेजिडेंट थे? अगर हाँ ये भी ठीक है, तो भाई दैट मीन्स दोनों कंडीशन पूरी होगी, मुबारक हो, आप क्या बन जाएंगे, आर ओ आर बन जाएंगे। अगर दोनों में से एक कंडीशन या दोनों ही कंडीशन पूरी नहीं होते तो आप क्या बन जाएंगे, आर एन ओ आर. समझ आ रही है बच्चे बात? ध्यान से सुनिएगा, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। तो अगर आपको बच्चे आर ओ आर बनना है तो आप कैसे बनेंगे? तो बच्चे आपको एटलीस्ट वन कंडीशन पूरी करनी पड़ेगी। कौन सी? बेसिक कंडीशन। बेसिक कंडीशन में से एटलीस्ट वन कंडीशन पूरी करनी पड़ेगी और दोनों कंडीशन आपको पूरी करनी पड़ेगी एडिशनल कंडीशन वाली, ठीक है। तो आप क्या बन जाएंगे, आर ओ आर बन जाएंगे। तो ये हमारा फाइनल चार्ट है, ठीक है ना, ये हमारा क्या है, फाइनल चार्ट। अब ढंग से समझना कहानी। तो बच्चे आप रेजिडेंट कब बनेंगे? अगर एक सौ बयासी दिन से ज़्यादा इंडिया में रह जाए तब भी रेजिडेंट हो जाएंगे। अगर नहीं पूरा कर पा रहे तो बच्चे सिक्सटी डेज से ज़्यादा इंडिया में और साथ ही साथ पिछले चार प्रेसिडेंट प्रीवियस ईयर में तीन सौ पैंसठ दिन से ज़्यादा अगर ये रुक जाते हैं तो आप रेजिडेंट हो जाएंगे। सर हम नहीं हो पा रहे, दोनों ही पूरी नहीं कर पा रहे, तो मुबारक हो, आप क्या बन जाएंगे, नॉन रेजिडेंट बन जाएंगे। तो सरकार ने बोला, किन लोगों के लिए बोला बच्चे, सरकार ने क्या बोला, ध्यान से सुनना। सरकार कहती है आप लोगों के लिए अमेंडमेंट है, ध्यान से सुनना वो क्या है। सरकार ने किन्हीं लोगों को मौका दिया, ध्यान से सुनो। सरकार कहती कोई सिटीजन ऑफ इंडिया है, हमने कहा हाँ। आपकी इनकम क्या पंद्रह लाख से ज़्यादा है इंडिया की टोटल इनकम? मैंने कहा हाँ। क्या आप किसी और कंट्री में रेजिडेंट हो रहे हैं? मैंने कहा ना। तो मुबारक हो, आप क्या बन जाएंगे, R N O R, R N O R, ठीक है ना।
सर अगर वो किसी और कंट्री में रेजिडेंट हुआ तो तो सरकार कहती है ठीक है भाई वो तो पहले भी नॉन रेजिडेंट था, अब भी नॉन रेजिडेंट कर दो, क्या दिक्कत है। सर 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 अगर वो सिटीजन ऑफ इंडिया नहीं है सर, या सर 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 उसकी टोटल इनकम पंद्रह लाख से कम है सर, या पंद्रह लाख है तो तब भी वो नॉन रेजिडेंट है, कोई दिक्कत नहीं है। तो सरकार ने किन लोगों को छेड़ा, जो सिटीजन ऑफ इंडिया है और जो मोटा पैसा कमा रहे हैं, जो किसी और कंट्री में रेजिडेंट नहीं है। इंडिया में नॉन रेजिडेंट होने के बावजूद वो इंडिया में क्या बन जा रहे हैं, आर एन ओ आर बन जा रहे हैं। समझ पा रहे हो बच्चे बात? ये कहानी थी। अब मेन चीज हमने क्या समझनी है, अगर कोई भी शख्स बच्चे रेजिडेंट बन जाए ना, कोई भी शख्स अगर रेजिडेंट बन जाए तो उसको आगे दो फर्दर मौके दिए जाते हैं, वो कौन सा है, ऑर्डिनरी रेजिडेंट है या नॉट एन ऑर्डिनरी रेजिडेंट है। तो कैसे पता चलेगा, अगर उसका पीरियड ऑफ स्टे seven thirty, seven thirty days या उससे ज़्यादा है सेवन प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में, साथ ही साथ दस प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में से एटलीस्ट टू टाइम्स वो रेजिडेंट है, तो वो क्या बन जाएगा, आर ओ आर बन जाएगा, ठीक है ना। वो क्या बन जाएगा, R O R, R, R O R. Sir अगर दोनों में से कोई भी कंडीशन पूरी नहीं हो रही, फॉर एग्जाम्पल अगर आप सेवन प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में से सेवन थर्टी डेज और मोर नहीं रह रहे, that means seven thirty nine days और सेवन ट्वेंटी नाइन डेज और लेस रह रहे हैं, या दस प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में से आप दो बार रेजिडेंट नहीं है, मतलब मान लीजिए आप नॉन रेजिडेंट हैं नौ बार, तब भी आप क्या बन जाएंगे, आर एन आर बन जाएंगे, ठीक है ना। मतलब दोनों में से कोई भी कंडीशन पूरी ना हो, अगर सर ये भी पूरी है ये भी पूरी है, तभी आप आर, तभी आप आर ओ आर बनेंगे, अदरवाइज आप क्या होंगे बच्चा, आर एन आर ही होंगे। चलिए तो ये फाइनल आपका चार्ट है, ठीक है ना, ये भी फाइनल चार्ट है, ध्यान से देखना, ये कंक्लूजन है, फाइनल चार्ट ध्यान से देखिए। तो बेसिकली मेन बात क्या है, अगर आपको रेजिडेंट होना है बच्चे, या तो ये कंडीशन पूरी कर दीजिए, नहीं तो ये कंडीशन पूरी कर दीजिए। इन दोनों में से कोई भी पूरा कर दिया तो आप क्या बन जाएंगे, रेजिडेंट बन जाएंगे। जैसे ही एक बार रेजिडेंट हो जाओगे ना, तो आपको किसका सामना करना पड़ेगा, डुअल कंडीशंस का। ये किस लिए है कि आप आर ओ आर बनो। अब ध्यान से देखना आर ओ आर कैसे बना जाता है, दोनों पूरी करनी है आपने। Seven preceding previous year, seven preceding previous year कौन से होते हैं, ये देखो रेलेवेंट प्रीवियस ईयर से पिछले सात साल, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है ना, ये सात साल। तो इसमें सेवन थर्टी डेज और मोर रहना है, साथ ही साथ एंड पिछले दस प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर, तो सात तो है ही, आठ नौ दस, पिछले दस प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में एटलीस्ट टू टाइम्स रेजिडेंट आपको होना है, ठीक है ना। तो सोच रहे हो मतलब जितना सरकार ने आपको आर ओ आर बनाने के लिए कैसा टेस्ट लिया है, पहले एक साल में थे, फिर चार साल में गए, फिर पीछे सात साल गए, फिर पीछे दस साल गए, ठीक है ना। तो ये कैसे किया जा रहा है, आर ओ आर बनाने के लिए, सिर्फ आर ओ आर बनाने के लिए, ठीक है ना। मतलब टेस्ट किया जा रहा है आपको, अब कितना पीरियड ऑफ स्टे आपके इंडिया में कितना था। चलिए तो मेन चीज़ हमने अभी तक क्या क्या सीखा, ध्यान से देखिए, मैं आपको समझा देता हूँ, आइए प्लीज़। तो मेन चीज़ हमने ये सारी बच्चा सीख लिया, ठीक है ना। ये फाइनल चार्ट्स हैं आपके, ये फाइनल चार्ट है एक और ये फाइनल चार्ट है दूसरा, तो दोनों आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है ना, दोनों आपको ध्यान रखने हैं। चलिए ये था बच्चे Residential Status हमारा इंडिविजुअल का, ठीक है ना, ये हमारा कौन सा इंडिविजुअल का। अब बात करते हैं बच्चा Residential Status हमारा किसका, एच का। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, कैसे करना है ध्यान से देखिए। तो सर एच का मतलब क्या है बच्चे, एच का मतलब रहता है Hindu undivided family. Sir H का जो Residential Status है क्या वो भी रेजिडेंट नॉन रेजिडेंट हो सकता है? जी हाँ। सर एच रेजिडेंट के बाद आर ओ आर या आर एन ओ आर हो सकता है? जी हाँ। जैसे कि इंडिविजुअल बच्चे आपने देखा, इंडिविजुअल एक रेजिडेंट नॉन रेजिडेंट दोनों हो सकता है, और एक इंडिविजुअल भी रेजिडेंट के साथ साथ अगर रेजिडेंट हो जाए तो आर ओ आर या आर एन ओ आर हो सकता है। सेम एच एफ भी ऐसा ही है, लेकिन यहाँ कोई डीम्ड, डीमिंग प्रोविजन लगा के किसी को आर एन ओ आर नहीं बनाया जा रहा, ठीक है ना, यहाँ पर ऐसा किस्सा नहीं है। वो इंडिविजुअल के केस में अमेंडमेंट था, हमने वो कर लिया है। उम्मीद है आपको समझ आया होगा। तो सर क्या यहाँ भी पीरियड ऑफ स्टे देखा जा रहा है इंडिविजुअल की तरह किसी भी एच को रेजिडेंट या नॉन रेजिडेंट करने के लिए? नहीं, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, बड़े ध्यान से देखना। आपने यहाँ पर इंडिविजुअल के केस में यहाँ पर शब्द देखा था पीरियड ऑफ स्टे, लेकिन बच्चे यहाँ पर शब्द क्या है, control and management of affairs, ये इंपॉर्टेंट शब्द है। Sir control and management of of affairs का क्या मतलब है बच्चे? अगर एक एच एफ रेजिडेंट है या नहीं है, उसका एक एच एफ रेजिडेंट है या नहीं है उसका पता किसी के पीरियड ऑफ स्टे के बेसिस पे नहीं यहाँ पर किया जा रहा है। यहाँ पर देखा जा रहा है कि उस एच एफ का कंट्रोल मैनेजमेंट कहाँ पर है। अब कंट्रोल मैनेजमेंट का मतलब ये नहीं है कि डे टू डे अफेयर्स, मतलब जो बिजनेस के डे टू डे डिसीजन, छोटे छोटे डिसीजंस होते हैं वो ना, इसका मतलब है जो मेन डिसीजंस हैं, ठीक है ना, मतलब जो की डिसीजंस जिसे आप बोलते हैं, महत्वपूर्ण डिसीजंस बोलते हैं, उनकी बात की जा रही है, ठीक है ना। तो वो कहाँ से किए जा रहे हैं? क्या वो की डिसीजंस इंडिया में एक प्रतिशत भी वो डिसीजन इंडिया में किया गया है? अगर होली और पार्टली इन इंडिया है तो मुबारक हो, वो एच एफ पूरी की पूरी क्या हो जाएगी, रेजिडेंट हो जाएगी। लेकिन हाँ, अगर वो कंट्रोल मैनेजमेंट ऑफ अफेयर्स सारा का सारा आउटसाइड इंडिया हो, wholly outside India, that means अगर हंड्रेड परसेंट आउटसाइड इंडिया हो तभी वो नॉन रेजिडेंट होगा। अगर एक प्रतिशत भी उसका कंट्रोल मैनेजमेंट एच एफ का इंडिया में पाया गया तो बच्चे पूरी की पूरी एच एफ क्या हो जाएगी, रेजिडेंट हो जाएगी। समझ पा रहे हो? तो बहुत प्यारी बात यहाँ पर यह है, एच एफ के रेजिडेंट को करने के लिए पीरियड ऑफ स्टे नहीं देखा जा रहा, लेकिन जैसे ही एक कोई एच एफ, बड़ी ध्यान से सुनना, जैसे ही कोई एच एफ बच्चे रेजिडेंट हो जाएगी ना, अब पता है किससे पकड़ा जा रहा है? अब पकड़ा जा रहा है कर्ता को। ध्यान से देखना, अब आया कर्ता एग्जिस्टेंस में। अब एक H F R O R होगी, ध्यान से सुनना, एक H F R O R होगी या एक H F R N O R होगी, इसका फैसला कौन करेगा? कर्ता का पीरियड ऑफ स्टे। समझ पा रहे हो? कर्ता का पीरियड ऑफ स्टे। सोच के देखो, H F resident non resident में कर्ता को नहीं पकड़ रहे। अगर एक, अगर एक एच एफ रेजिडेंट हो गई है, वो एच एफ आगे आर ओ आर है या आर एन ओ आर, उसके लिए कर्ता का पीरियड ऑफ स्टे देखा जा रहा है, ठीक है ना। कर्ता को आप समझते ही होंगे, जो एच एफ का कर्ता धरता होता है, सबसे बड़ा मेंबर, ठीक है ना, मेल मेंबर।
अब कर्ता का स्टे दिखा जा रहा है, ठीक है ना, तो यहाँ पर डुअल कंडीशंस लगती हैं, ठीक है ना। कर्ता के ऊपर क्या चेक होगा, कर्ता की क्या चेक होगी बच्चे, डुअल कंडीशंस। अगर वो कर्ता दोनों जो मतलब डुअल कंडीशंस है, अगर वो दोनों सेटिस्फाई कर दे, ये सेम एज इंडिविजुअल है कि सेवन प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में सेवन थर्टी डेज और मोर अगर कर्ता इंडिया में है, और साथ ही साथ दस प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में एटलीस्ट टू टाइम्स अगर रेजिडेंट करता है आपके भारत में, तो मुबारक हो, दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है। और अगर कर्ता रेजिडेंट पाया गया तो मुबारक हो, वो एच यू एफ क्या हो जाएगी उस केस में। कर्ता अगर रेजिडेंट पाया गया, मतलब कर्ता अगर, कर्ता ने अगर ये दोनों डुअल कंडीशन पूरी कर दी है, कर्ता ने अगर दोनों डुअल कंडीशन पूरी कर दी है, तो वो एच यू एफ क्या बन जाएगी बच्चे, ऑर्डिनरी रेजिडेंट। सर अगर एक भी कंडीशन पूरी ना हुई या दोनों ही कंडीशन पूरी ना हुई या डुअल कंडीशन, तो भाई वो एच यू एफ क्या हो जाएगी, एच यू एफ आपकी आर एन ओ आर हो जाएगी। तो ये था बच्चे कर्ता का, मतलब ये था आपके एच यू एफ का Residential Status. एक छोटा सा यहाँ पे क्वेश्चन भी है, बड़े ध्यान से देखना। एक एच यू एफ बच्चे मैनेज किया जा रहा है partly from Mumbai and partly from Japan. मुबारक हो, यहीं पे आपका आंसर पता चल गया है। पहली चीज़ तो ये, चूंकि एच यू एफ का कंट्रोल मैनेजमेंट बच्चे पार्टली इंडिया में है, तो ये एच यू एफ रेजिडेंट तो हो जाएगी इंडिया में, ठीक है ना, पहली चीज़ तो ये। दूसरा आगे क्या बोला गया, जो बच्चे करता है एच यू एफ का करता है, वो एक फॉरेन सिटीजन है और वो इंडिया विजिट करने आता है हर साल, 1980 से आ रहा है, ठीक है ना, अप्रैल के महीने में आते हैं, 105 दिन रहने। अब बताइए कि एच यू एफ का स्टेटस क्या है, मतलब वो रेजिडेंट तो हो गया एच यू एफ, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन H U F R O R है या आर एन ओ आर, ये हमने देखना है। जैसे ही बच्चे कोई एच यू एफ रेजिडेंट पाया जाता है तो उसको हम, उसके बाद हम किसको देखते हैं, कर्ता को। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए कर्ता क्या है, कर्ता हर साल 105 दिन यानी कि प्रीवियस ईयर में 105 दिन कहाँ रहता है, भारत में रहता है। अगर 105 दिन बच्चे भारत में रहता है हर साल, इसका मतलब पिछले सात साल में 105 दिन से ज़्यादा रहे, मतलब एक पिछले सात प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर में कितनी बार रह जाएगा सर, 105 इंटू सात कर दीजिए, ये बन जाएगा 735। ये सुनो, क्या 730 डेज से ज़्यादा है? जी हाँ। तो ये वाली कंडीशन तो पूरी कर गई। और सोच के देखो बच्चे, अगर एक अगर एक कर्ता 105 दिन रहता है तो भाई इसका मतलब आपको याद है, इसका मतलब वो रेजिडेंट भी इजीली हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि एक रेजिडेंट होने के लिए हमें क्या कंडीशन चाहिए होती है सर, रेजिडेंट कैसे कोई इंडिविजुअल रेजिडेंट हो जाता है, अगर कर्ता को रेजिडेंट करना हो हमने तो उसके लिए दो बेसिक कंडीशन में से कोई भी सेटिस्फाई करनी होती है ना। वो कौन सी कंडीशन है, वन एटी टू डेज और मोर, और दूसरी कौन सी होती है, sixty days plus three sixty five days और मोर। तो भाई वो जो सेकंड बेसिक कंडीशन है ना, वो बोली sixty days plus four preceding previous year में थ्री सिक्सटी फाइव डेज और मोर, वो पूरी करके दो बार रेजिडेंट भी हो जाएंगे भाई साहब, ठीक है ना। तो इसका मतलब दोनों कंडीशन यहाँ पर पूरी हो जाएगी। मुबारक हो, कर्ता ने दोनों डुअल कंडीशन पूरी कर दी, और कर्ता ने अगर दोनों डुअल कंडीशन पूरी कर दी तो वो एच एफ क्या बन जाएगी बच्चे, वो एच एफ बन जाएगी resident and ordinary resident, that is R O R. वो एच एफ क्या बन जाएगी बच्चे, आर ओ आर।
I hope आपको बात समझ आया है। आगे देखिए, अब हमने बात करना है बच्चों Residential Status किसका है, ये ध्यान से देखना। फर्म का इंपॉर्टेंट है, एओपी, बीओआई, लोकल अथॉरिटी और एजेपी का सेम है, ठीक है ना। एक फर्म या तो बच्चे क्या होगी रेजिडेंट, या तो क्या होगी नॉन रेजिडेंट। फर्म का आगे पार्टीशन नहीं किया जाता कि फर्म आर ओ आर है या आर एन ओ आर, ठीक है ना, या तो रेजिडेंट नहीं तो नॉन रेजिडेंट। कैसे चेक किया जाएगा? सेम बच्चे जैसे एच यू एफ का चेक किया था, अगर कंट्रोल एंड कंट्रोल मैनेजमेंट कहाँ पर है, होली पार्टली इंडिया में है, तो मुबारक हो वो firm AOP, BOI, local authority, AJP resident हो जाएगी, अदरवाइज वो क्या हो जाएगी बच्चे, नॉन रेजिडेंट। यानी कि अगर control management of affairs wholly outside India है तो वो firm AOP, BOI, local authority, AJP क्या हो जाएगी, नॉन रेजिडेंट हो जाएगी, ठीक है ना। या तो रेजिडेंट होगा नहीं तो नॉन रेजिडेंट। इसके आगे फर्दर डिवीजन हम नहीं करते हैं, ठीक है ना। आप ये चेक नहीं करेंगे क्या वो आर एन ओ आर है या आर ओ आर, ये चेक नहीं किया जाता, ठीक है। आगे देखिएगा, अब बात करेंगे बच्चा कंपनी का। कंपनी का इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पूछा जा चुका है, ध्यान से देखना। तो यहाँ पर ना सोच के देखो, ना तो यहाँ पर पीरियड ऑफ स्टे देखा जा रहा है, ना ही यहाँ पर कंट्रोल मैनेजमेंट, ठीक है ना। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर खुद से पूछो, क्या वो इंडियन कंपनी है, जिस कंपनी का Residential Status चेक कर रहे हो क्या वो इंडियन कंपनी है? हमने कहा हाँ, मुबारक हो वो रेजिडेंट। कुछ और सोचना ही नहीं है कि उसका कंट्रोल कहाँ पर है, फलाना ढिमाका कहाँ पर है, ठीक है ना, कुछ नहीं सोचना। इंडियन कंपनी है तो वो हमेशा रेजिडेंट होगी। अच्छा वो इंडियन कंपनी नहीं है तो भाई that means वो क्या होगी, फॉरेन कंपनी होगी। यस नो, वो कंपनी कौन सी होगी, फॉरेन कंपनी। तो फिर पूछा गया उन कंपनीज के लिए जो कि इंडियन कंपनी नहीं है, other than Indian company basically foreign company है, तो उनके लिए पूछा गया कि भाई आ, क्या इंडिया में, क्या इंडिया में जिस कंपनी का बात हो रही है, क्या इंडिया में रेलेवेंट प्रीवियस ईयर में क्या उस कंपनी का पॉइम इंडिया में था? पॉइम का मतलब होता है प्लेस ऑफ इफेक्टिव मैनेजमेंट। ध्यान से सुनना, पॉइम का मतलब क्या होता है, प्लेस ऑफ इफेक्टिव मैनेजमेंट। तो अगर तो वो इंडियन कंपनी तो रेजिडेंट है, अदरवाइज बच्चे फॉरेन कंपनी तो देखा जाएगा क्या उसका पॉइम इंडिया में है। अगर POIM place of effective management, ठीक है ना, that means अगर उसका इफेक्टिव मैनेजमेंट का प्लेस अगर इंडिया में है तो मुबारक हो, मुबारक हो, तब भी वो क्या हो जाएगी, रेजिडेंट हो जाएगी, ठीक है ना। अच्छा अगर प्लेस ऑफ इफेक्टिव मैनेजमेंट भी फॉरेन कंपनीज के इंडिया में नहीं है तो भाई वो क्या हो जाएगा, नॉन रेजिडेंट हो जाएगा। एग्जाम में ना क्वेश्चन आता है, बड़े ध्यान से सुना, आपको उलझाया जाएगा, आपको बोला जाएगा एक इंडियन कंपनी है, उसका पॉइम बाहर है, आउटसाइड इंडिया है, वो उसका स्टेटस क्या होगा, रेजिडेंट या नॉन रेजिडेंट। तो भाई इंडियन कंपनी के केस में पॉइम का किस्सा नहीं आता, इंडियन कंपनी हमेशा क्या होगी, रेजिडेंट होगी, ये हमेशा बात ध्यान रखना, ठीक है ना। हमने पॉइम किन कंपनीज का देखना है जो इंडियन कंपनी नहीं है। अगर उन जो जो फॉरेन कंपनीज है बेसिकली, अगर उनका पॉइम इंडिया में है तो वो रेजिडेंट होंगे, अदरवाइज वो क्या बन जाएंगी, नॉन रेजिडेंट बन जाएंगे। आगे देखिएगा, तो बच्चे हमने ध्यान से देखना कौन कौन सा सेक्शन कर लिया है। एक तो हमने बच्चे सेक्शन वन होता है, सेक्शन वन बेसिकली किसका होता है, शॉर्ट टाइटल, एक्सटेंट और कमेंसमेंट का। शॉर्ट टाइटल का मतलब क्या होता है कि income tax एक्ट लागू कब हुआ, मतलब इस एक्ट को हम क्या कहते हैं, income tax एक्ट 1961, और ये एक्ट लागू कब से हुआ, फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1962 से, और इसके साथ साथ it is applicable to whole of India, ये सेक्शन वन होता है। देन सेक्शन टू किसका होता है बच्चे, आपका डेफिनेशन का। डेफिनेशन हमने ढेर सारी कर ली है, जिसके अंदर पर्सन भी था, असेसी भी था, आपका प्रीवियस ईयर भी था, ठीक है ना। आपका प्रीवियस ईयर के साथ साथ हमने असेसमेंट ईयर भी देखा, तो तरह तरह की हमने डेफिनेशंस पढ़ ली हैं।
इसके साथ साथ बच्चे हमने सेक्शन थ्री प्रीवियस ईयर का भी देख लिया था, definition of previous year. Section four हमने देखा था बच्चे चार्जिंग सेक्शन, नहीं याद आ रहा? अरे चार्जिंग सेक्शन नहीं देखा था, मैं आपको जरा दिखाता हूँ, जरा ध्यान दीजिए। सेक्शन नंबर फोर जहां पर हमने याद है सरचार्ज वगैरह की बातें की थी, ठीक है ना, पूरा पूरा का पूरा मैंने आपको चार्ट बनाकर दिखाया था। ये रहा, ये जो हम income tax निकालते हैं ना कि how to compute income tax, basically ये सेक्शन फोर में सारी बातें लिखी लिखी जाती है, ठीक है ना, कि टैक्सेबल इनकम कैसे निकाला जाए। याद आया आप लोगों को? इधर देखो, जैसे ये five rates of income add करते हैं, फलाना ढिमाका जीटीए निकालते हैं, देन टोटल इनकम, ठीक है ना, उसके बाद टोटल टैक्स पेबल कैसे निकाला जाता है, ये कहाँ पर बातें की जाती हैं सेक्शन फोर में। Section four is one of the most important section बच्चे। इस सेक्शन फोर क्या है, charging section of income tax, ठीक है ना, इसे हम चार्ज ऑफ income tax भी कहते हैं, ठीक है, तो ध्यान रखना इंपॉर्टेंट बात थी। चलिए आगे देखिएगा, कहानी कुछ और भी है। कहाँ हो तुम, कहाँ हो तुम, कहाँ हो तुम? तो ये क्या है, charging section of income tax. क्या हमने सेक्शन फाइव किया? सेक्शन फाइव आपके ऊपर है, अभी हमने करना है। क्या हमने सेक्शन सिक्स कर लिया है? जी हाँ सर, सेक्शन सिक्स हो चुका है। किसका है? Residential Status, ठीक है ना, Residential Status हमने कर लिया है। तो सेक्शन थोड़े ध्यान रखते जाएगा, ठीक है ना। सेक्शन फाइव किसका है? सेक्शन फाइव है बच्चे scope of total income, scope of total income. इसमें क्या है सर, बड़े ध्यान से देखिएगा। आपसे ना क्वेश्चन आएगा एग्जाम में कि सेक्शन फाइव जो क्या प्रोवाइड करता है, स्कोप ऑफ टोटल इनकम, मतलब किसी एसएससी के ऊपर कौन कौन सी इनकम का टैक्स बाहर आएगा, ये बेसिकली किसी एसएससी के ऊपर कौन सा इन, मतलब इंसिडेंस ऑफ टैक्स किस पर डिपेंड करता है बेसिकली, तो उसका आंसर क्या होगा, ध्यान रखना, उसका आंसर होगा Residential Status, ठीक है ना। आपको मैंने लास्ट टाइम भी, लास्ट टॉपिक में भी समझाई थी बात छोटी सी, वो क्या थी, किसी एसएससी का टोटल इनकम कितना ज़्यादा होगा कितना कम होगा, ये किस पर डिपेंड करता है बच्चे, ये डिपेंड करता है उसके Residential Status के ऊपर, ठीक है ना। तो ये छोटी सी बात है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो स्कोप ऑफ टोटल इनकम किस पर डिपेंड करता है कि आपकी इनकम कितनी होगी, ज़्यादा होगी कम होगी, आपके Residential Status के ऊपर, जो हमने पढ़ लिया है। हमने आपको लास्ट क्लास में ये भी बताया था बच्चे कि भाई जो आर ओ आर होगा उसके बच्चे ग्लोबल इनकम पे टैक्स लगता है, लेकिन जो एन आर है उनके सिर्फ इंडिया वाले इनकम पर टैक्स लगता है, और जो आर एन ओ आर होते हैं इनको मध्य छुटपुट से बीच वाले इनकम पर टैक्स लगता है, ठीक है ना, मध्यम वर्गीय इनकम, वो देखा जाएगा कौन सी इनकम है। बहरहाल मैं आगे चलता हूँ और आगे आपको समझ आएगा कि कहानी क्या है, ठीक है ना। तो ये सेक्शन फाइव ही चल रहा है, that is scope of total income, ठीक है ना। बड़े ध्यान से सुनना, हमारे सामने तीन तरह के पर्सन हैं, मतलब तीन तरह के स्टेटस हैं, कौन कौन से, one is R O R and other is N R, और बीच का भाई कौन होता है, आर एन ओ आर, ठीक है ना। ये दोनों कौन होते हैं, रेजिडेंट, ठीक है ना, याद है ना, रेजिडेंट, रेजिडेंट, ठीक है ना। अब लॉजिकली बड़े ध्यान से सोचेगा, आर एन ओ आर का स्टेटस किन लोगों को सिर्फ मिलता है, आर एन ओ आर का अगर कोई इंडिविजुअल हो या अगर कोई एचयूएफ है तो सिर्फ आर एन ओ आर का स्टेटस उन्हें मिलता है और किसी को आर एन ओ आर का स्टेटस नहीं मिलता, ठीक है ना। ध्यान से ऑब्जर्व करना। अब कहानी क्या है, हमने देखना है कि किन लोगों को मतलब जो स्टेटस मिलता है उनके ऊपर कौन सी इनकम टैक्सेबल होती है, ठीक है ना। तो ध्यान से देखना, यहाँ पर लिखा है इन इंडिया, ये सारी इंडिया वाली इनकम है और ये सारी कौन सी है, आउटसाइड इंडिया वाली इनकम, ठीक है ना। ध्यान से ऑब्जर्व करना। अगर बच्चे कोई इंडिया में इनकम रिसीव हुई है, इंडिया में कोई इनकम रिसीव हुई है ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर, कहीं से भी कमाई हो आपने इनकम, अगर इंडिया में रिसीव हो गई है ना, तो तीनों में टैक्सेबल होता है। देख पा रहे हो, तीनों में टैक्सेबल, कोई भी एस एस सी है तीनों में टैक्सेबल। और सर अगर डीम टू बी रिसीव्ड हो गई है तो हाँ, तब भी तीनों में टैक्सेबल, यानी कि या तो रिसीव हो जाए, नहीं तो सरकार मान ले कि रिसीव हो गई है। ये हमने कहाँ पर पढ़ना है बच्चे, सेक्शन सेवन में आएगा, ठीक है ना। डीम टू बी रिसीव्ड का मतलब क्या होता है, सेक्शन सेवन, ये हम सैलरी हेड जब करेंगे वहां पर आपको इसकी थोड़ी थोड़ी जानकारी दूंगा जब हम प्रोविडेंट फंड का टॉपिक करेंगे, ठीक है ना। तो मेन चीज़ यहाँ पर ध्यान से ये ऑब्जर्व करनी है आपने कि अगर इंडिया में आपकी कोई भी इनकम रिसीव हो जाती है या सरकार जब मान लेती है कि डीम टू बी रिसीव्ड है, तो वो तीनों केसेस में टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है ना। इसके अलावा अगर इंडिया में बच्चे कोई इनकम एक्रू और अराइज हो जाती है या सरकार मान ले कि डीम टू बी एक्रू और अराइज है, तो भी तीनों केस में वो क्या हो जाएगी, टैक्सेबल हो जाएगी, ठीक है ना। तो एक्रू और अराइज का मतलब क्या है, आम भाषा में आप ये समझ सकते हैं। जैसे मान लीजिए किसी शख्स ने बाहर रहता है, कोई शख्स बाहर रहता है, मान लो नॉन रेजिडेंट है, यूएसए रहता है, लेकिन उसने कहाँ से कमाई कर ली बच्चे, उसने इंडिया से कमाई कर ली, ठीक है ना। इंडिया से कमाई करके वहाँ पे यूएसए में उसके पास पैसा पहुँच गया। सवाल ये है, क्या वो जो नॉन रेजिडेंट ने पैसा कमाया है, जो यूएस से बैठा है, क्या वो इनकम इंडिया से पैसा, इंडिया से पैदा हुई है? जी हाँ सर, इंडिया से एक्रू अराइज हुई है। तो सीधी सी बात है, अगर कोई भी, कोई भी इनकम इंडिया से एक्रू अराइज होती है, कोई भी शख्स कमा रहा है, तो वो इंडिया में उसका टैक्स पे करेगा, ठीक है ना। या तो एक्रू अराइज हो जाए, नहीं तो सरकार मान ले कि डीम टू बी एक्रू और अराइज है, तब भी, तब भी तीनों केसेस में क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है ना। यह है सेक्शन नाइन। सर ये कौन सी इनकम होती है which are deemed to be accrue और अराइज, आगे जाके सीखेंगे, बट फॉर द टाइमिंग ध्यान रखना ये सारी कौन सी इनकम है, इंडिया वाली, ठीक है ना। तो मेन चीज हमने क्या ध्यान रखनी है, अगर इनकम रिसीव हो जाए या सरकार मान ले कि रिसीव हो चुकी है, या इनकम एक्रू अराइज हो जाए या सरकार मान ले कि डीम टू बी एक्रू और अराइज है, वो सारे इनकम तीनों केसेस में टैक्सेबल होती है। अगर आप आर ओ आर है, एन आर है या आर एन ओ आर है, कोई फर्क नहीं पड़ता। मेन पॉइंट आ रहा है बच्चे, ये बड़े ध्यान से सुनना, वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। ये वाला पॉइंट, पॉइंट नंबर ए, ये क्या कहता है, अगर बच्चे आपने कोई इनकम एक्रू और अराइज हुई है बच्चे कहाँ पर, आउटसाइड इंडिया, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। कोई इनकम एक्रू और अराइज कहाँ पे हुई है, आउटसाइड इंडिया, पर उसका जो मतलब वो इनकम कैसे डिराइव किया आपने, but if such income is derive from a business, business controlled और प्रोफेशन सेटअप इन इंडिया। सर क्या मतलब, ये पॉइंट देख लो, लेकिन एक चीज़ ध्यान से देखना, ये यहाँ टैक्सेबल है, यहाँ नॉट टैक्सेबल है और यहाँ भी टैक्सेबल है। इस बंदे को फंसा रखा है, ठीक है ना, यहाँ पे। अब ये कहानी क्या है मैं आपको नेक्स्ट पेज पर थोड़ा लेके जाता हूँ और समझाता हूँ, ठीक है ना। एक सेकंड रुकिए, हाँ, खाली पेज मिल जाए मुझे कहीं पे, चलो मैं इधर आपको समझाने का प्रयास करता हूँ, बड़े ध्यान से देखना बच्चे। ये क्या है आपका यूएसए, ये क्या है इंडिया, आपने क्या किया है, मान लीजिए आप एक असेसी हैं, इंडिया रहते हैं, हो क्या रहा है, पहले तो मुझे बताओ, यहाँ से कोई बिजनेस करते हैं आप, ठीक है ना, बिजनेस, बिजनेस हो क्या रहा है, अगर बच्चे यहाँ से कोई बिजनेस कर रहे हैं और बिजनेस से कितना पैसा कमा रहे हैं, फॉर एग्जांपल एक लाख रुपए महीना कमा रहे हैं, ठीक है ना, लेट फॉर एग्जांपल, अगर वो इंडिया में आप रिसीव करते हैं, क्या इंडिया में टैक्स लग जाएगा? जी हाँ सर, इंडिया में टैक्स लग जाएगा। किस बेसिस पे? अगर कोई भी चीज़ इंडिया में आपने रिसीव कर ली है तो भाई हर केस में टैक्सेबल होता है, ये अपने को पता है, ठीक है ना। तो एक और काम करते हैं, चलो कहते हैं रिसीव नहीं करते इंडिया में तो टैक्स लग जाएगा, हम रिसीव नहीं करते, तो सर क्या करें फिर, ध्यान से देखना, इन्होंने एक इन्होंने एक हथकंडा अपनाया। क्या हथकंडा था कि अब देखो बिजनेस तो कहाँ पे यूएसए में, तो ये इनकम एक्रू तो कहाँ से हो रही है, एक्रू और अराइज कहाँ से हो रही है सर? एक्रू और अराइज हो रही है आउटसाइड इंडिया। ये सुनो, एक्रू और अराइज कहाँ से हो रही है? आउटसाइड इंडिया से हो रही है। कितनी इनकम है सर? एक लाख। इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्या किया, इसको रिसीव भी बाहर कर लिया, रिसीव भी कहाँ पर कर लिया इन्होंने, बाहर ही। सोच के देखो, एक लाख बाहर कमाया, बाहर ही रिसीव किया। क्या इंडिया में एक्रू के बेसिस पर टैक्स लगेगा? सोच के देखो, क्या इंडिया में एक्रू के बेसिस पर टैक्स लगेगा? नहीं sir, deem to be accrue के बेसिस पे नहीं लगेगा, ना ही एक्रू और अराइज के बेसिस पे लग रहा है। इंडिया में क्या रिसीव या डीम टू बी रिसीव के बेसिस पर टैक्स लग रहा है? नहीं सर, इंडिया में रिसीव भी नहीं किया। अब सोच के देखो, अगर आप एक्रू भी बाहर कर रहे हो, रिसीव भी बाहर कर रहे हो, क्या इस इनकम पर इंडिया में टैक्स लगेगा? नहीं लग रहा, ठीक है ना, ना ही एक्रू और अराइज के बेसिस पे, ना ही रिसीव के बेसिस पे। तो सरकार ने यहाँ पे एक लूप होल निकाला। सरकार कहती है अगर कोई इंडिया, अगर कोई इनकम एक्रू और अराइज हो रही है आउटसाइड इंडिया, लेकिन वो कैसे शख्स को इनकम कमा रहा है, इनकम कमाई जा रही है बिजनेस प्रोफेशन से। अगर कोई बिजनेस कंट्रोल किया जा रहा है या प्रोफेशन सेटअप किया जा रहा है इन इंडिया, सोच के देखो आप क्या कर रहे हैं, आप, आप एक ऐसे असेसी हैं, सोच के देखिए, जो आप इंडिया में बैठे बैठे इंडिया में हो, मतलब ये जो बिजनेस चलाया जा रहा है ना, ये जो बिजनेस यूएसए में चलाया जा रहा है, ये कैसे चलाया जा रहा है, ये बिजनेस है कंट्रोल्ड फ्रॉम इंडिया, समझ रहे हो, ये बिजनेस है कंट्रोल्ड फ्रॉम इंडिया। तो सरकार कहती ठीक है, अगर कोई बिजनेस कंट्रोल फ्रॉम इंडिया है, लेकिन अगर उस बिजनेस का इनकम एक्रू बाहर हो रहा है और रिसीव भी बाहर हो रहा है, तो इसका मतलब, इसका मतलब हम किन लोगों पर टैक्स लगाएं, बड़े ध्यान से सुनना। यहाँ पर टैक्स लग जाएगा आर ओ आर के केस में भी, आर एन ओ आर के केस में भी, लेकिन यहाँ पर टैक्स नहीं लगेगा, यहाँ पर टैक्स नहीं लगेगा। बात समझ आ रही है? एन आर यहाँ पे बच गया, लेकिन कौन फंस गए, वो दोनों जो रेजिडेंट थे ना, आर ओ आर और आर एन ओ आर, वो फंस गए यहाँ पर, ठीक है ना। लेकिन हाँ, इसके अलावा कोई भी, कोई भी एनी अदर केस है, वहां पर बच्चे सिर्फ ये टैक्स पे करेगा, ये लोग टैक्स नहीं पे करेंगे, ठीक है ना। सर एनी अदर केस में क्या आ सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल बच्चे ध्यान से सुनना, ये तो बिजनेस इनकम थी ना। लोग क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए यूएसए बैठे हैं, यूएसए में कोई उनकी हाउस प्रॉपर्टी है, ठीक है ना, हाउस प्रॉपर्टी से क्या कमा रहे हैं बच्चे, रेंटल इनकम कमा रहे हैं, रेंटल इनकम। सोच के देखो, ये रेंटल इनकम जो कमाया जा रहा है, एक्रू कहाँ से हो रही है सर ये इनकम, यूएसए से, यानी कि आउटसाइड इंडिया। और अगर ये लोग रिसीव भी यूएसए में ही कर लें, रिसीव भी यूएसए में ही कर लें, तो सोच के देखो एक्रू भी इंडिया में नहीं हो रहा, रिसीव भी इंडिया में नहीं हो रहा, क्या ये इनकम पर टैक्स लगेगा? तो सरकार कहती है ध्यान से देखो ये एनी अदर केस में ऑप्शन आ रहे हैं, क्योंकि इनकम कहाँ से एक्रू हो रही है, आउटसाइड इंडिया से एक्रू हो रही है, लेकिन ये एनी अदर केस में फॉलो हो रहा है केस, तो ये सिर्फ ये टैक्स पे करेगा, ये दोनों यहाँ पर टैक्स पे नहीं करेंगे। तो सरकार ने सिर्फ ये जो केस था ना, ये वाला केस था, यहाँ पे किन लोगों को पकड़ लिया, जो आर एन ओ आर थे उन लोगों को पकड़ लिया। तो ये थोड़ी चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर कोई इनकम एक्रू और अराइज आउटसाइड इंडिया हो रही है, लेकिन वो सच इनकम कैसे कमाई जा रही है, from business profession which are which are controlled और सेटअप इन इंडिया। मतलब बिजनेस के लिए शब्द लगता है कंट्रोल्ड और प्रोफेशन के लिए लगता है सेटअप, ठीक है ना। तो अगर कोई बिजनेस या प्रोफेशन से आप इनकम कमा रहे हैं which are controlled और सेटअप इन इंडिया, तो भाई एन आर एन ओ आर फंस जाएगा वहाँ पे, ठीक है ना, उसको टैक्स देना पड़ेगा। I hope आपको बात समझ आया होगा। तो ये छुट छुटपुट से कुछ बातें थी बच्चे, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा बच्चे एक लास्ट पॉइंट आता है, लास्ट पॉइंट कौन सा है, past untaxed foreign income brought to India during the previous year. ये क्या है सर? मान लो बच्चे कोई नॉन रेजिडेंट है और वो कहाँ पर रहता है बच्चे, यूएसए, ठीक है ना, ये कहाँ पर रहता है भाई साहब, यूएसए। मान लो इन्होंने क्या किया, प्रीवियस ईयर आपका कौन सा चल रहा है बच्चे, प्रीवियस ईयर चल रहा है दो हज़ार बीस इक्कीस। इन्होंने बच्चे प्रीवियस ईयर सोलह सत्रह पैसा कमाया यूएसए में, सत्रह अठारह भी कहाँ पर कमाया यूएसए में, अठारह उन्नीस भी कहाँ पे कमाया यूएसए में। सोच के देखो ये तीन साल यूएसए में थे और यूएसए की सरकार को जो पैसा कमाया उस पर टैक्स पे कर चुके हैं। अगर ये वाला पैसा, ये वाला पैसा जो इन्होंने पिछले तीन साल कमाया है, अगर ये इंडिया में ले आते हैं, इंडिया में ले आते हैं, इनको हम क्या बोलेंगे सर, इनको हम बोलेंगे पास्ट अनटैक्स्ड फॉरेन इनकम, क्योंकि इस इनकम पर इंडिया में टैक्स नहीं लगा, ठीक है ना। Past untaxed foreign income which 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 are brought to which are brought to India during the previous year. क्या इस इनकम पर इंडिया में टैक्स लगेगा? किसी केस में नहीं लगेगा, ठीक है ना। इसे बोलते हैं पास्ट अनटैक्स्ड फॉरेन इनकम, ठीक है ना। भाई उसने वहां पैसा कमाया था, वहां की सेविंग्स है उसकी, वो इंडिया में लेकर आया है, ठीक है ना, क्यों टैक्स लगाना। तो तीनों केसेस में not taxable होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो हमने यहाँ से क्या सबक हासिल किया वो ध्यान से देखना। इस पॉइंट को ना, लास्ट पॉइंट को एक बार इग्नोर करो, लास्ट पॉइंट को एक बार इग्नोर करना और कुछ सबक हम हमने सीखा है वो सबक वो ध्यान से ऑब्जर्व करना, ठीक है ना। लास्ट पॉइंट को इग्नोर करके कुछ सबक है वो ध्यान से सीखना। मैं पेन चेंज कर लूँ, एक सुंदर सा ले लूँ। आप एक चीज़ ऑब्जर्व करो, जो आर ओ आर होते हैं ना, आर ओ आर, उन वो कहीं भी कोई भी पैसा कमाए, कहीं भी कोई भी पैसा कमाए, चाहे इंडिया वाले इनकम कमाए चाहे आउटसाइड इंडिया कमाए, वो हर एक पर टैक्स पे कर रहे हैं। ये सुनो, यानी कि सोच कर देखो, अगर एक रेजिडेंट, अगर एक आर ओ आर कोई शख्स आर ओ आर है, उसने अगर बाहर ही पैसा कमाया, सोच के देखो ये इंडिया है, ये आउटसाइड इंडिया है, अगर उसने बाहर ही कोई पैसा कमाया करोड़ राइज और बाहर ही रिसीव किया, तब भी इंडिया में टैक्स लग जाएगा। सोच के देखो, तब भी इंडिया में टैक्स लग जाएगा, क्योंकि वो इंडिया में क्या है, आर ओ आर है, ऑर्डिनरी रेजिडेंट। सरकार ही मानती है कि ये शख्स चूंकि इंडिया में रहकर सारा काम कर रहा है, इंडिया में रहकर पैसा कमा रहा है, that means India के रिसोर्सेज यूज कर रहा होगा, ठीक है ना। अगर इंडिया के रिसोर्सेज यूज करके इतना इनकम कमा रहा है, इंडिया इंडिया वाले इनकम भी कमा रहे हैं, ग्लोबल इनकम भी कमा रहे हैं, तो सरकार कहती है इसको इसको तो भाई फंसाना पड़ेगा। फंसाना क्या, इसके तो इसको तो दायित्व बनता है हर एक केस में टैक्स पे करने का, ठीक है ना। तो सीधी सी बात है, अगर आप कोई भी मतलब पूरी दुनिया में कहीं भी इनकम कमा रहे हो ना, पूरी दुनिया में कहीं भी इनकम कमा रहे हो, यूएसए में, जापान में, ये शख्स आर ओ आर, वो ग्लोबल इनकम पर टैक्स पे करते हैं, ठीक है ना। किन इनकम पर? ग्लोबल इनकम पर टैक्स पे करते हैं, ठीक है ना। ग्लोबल इनकम मतलब इंडिया वाले इनकम भी और आउटसाइड इंडिया कमा रहे हैं उस पर भी सारा का सारा टैक्स पे करेंगे, ठीक है ना। सर ये तो गलत बात हो जाएगी, यूएसए इनकम कमा रहे हैं, यूएसए की सरकार भी टैक्स लेगी, इंडिया इनकम मतलब इंडिया में भी टैक्स लग जाएगा, सर ये तो डबल टैक्सेशन हो जाएगा। घबराइए नहीं, सेक्शन 90, 90, 91 के अंदर डी टी डबल ए होते हैं, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट्स, ठीक है ना। तो भारत सरकार ने कुछ मोटे मोटे देशों के साथ एग्रीमेंट कर रखे हैं डबल टैक्सेशन को अवॉइड करने के लिए, ठीक है ना। तो उसकी डीलिंग हम वहां पर करेंगे, उसके लिए निश्चिंत हो जाइए। लेकिन हाँ, इंडिया में टैक्सेबल की बात अभी तो हम जरूर करेंगे, ठीक है ना। आगे देखिएगा, ये जो एनआर है ना, एनआर के केस में क्या होगा बच्चे, इनको सिर्फ इंडिया वाले इनकम पर टैक्स पे करना होता है, इंडिया वाले इनकम पर। ये जो आउटसाइड इंडिया वाले इनकम है इनके लिए क्या होती है, नॉट टैक्सेबल होती है, ठीक है ना, not taxable outside India वाले इनकम, तो ध्यान रखना है। और बेचारे N O R N O R फंस जाते हैं, ठीक है ना। इस केस में फंस गया था, आपको पता है, ठीक है ना। इस केस में जबरदस्ती फंसाया गया इस, इस, इस शख्स को। ये कौन सा केस है, अगर कोई इनकम एक्रूअलाइज हो रही है आउटसाइड इंडिया, लेकिन वो बिजनेस कंट्रोल या सेटअप प्रोफेशन का सेटअप किया गया है इन इंडिया, तो भाई साहब इसको फंसा लिया जाता है, ठीक है ना। तो ये इंपॉर्टेंट था, तो यहाँ पर मैंने अच्छे साफ सुथरे शब्दों में लिख दिया है। तो आर ओ आर के केस में बच्चे आपने चीज़ ध्यान रखनी है, आर ओ आर के ऊपर कौन सी इनकम टैक्सेबल होती है बच्चे, आर ओ आर के केस में ग्लोबल इनकम इज टैक्सेबल, ठीक है ना, ग्लोबल इनकम इज टैक्सेबल. और आर एन ओ आर का केस किन लोगों के लिए होता है, सिर्फ बच्चे इंडिविजुअल एच एफ के लिए होता है। और जो एन आर है बच्चे, इन पे सिर्फ इंडियन इनकम पर ही टैक्स पे करना होता है इन लोगों को, ठीक है ना। चलिए आगे।